Hello dear students, welcome to Magnet Brains. I am Salik और मैं एजुकेटर। और बेटा आज मैं कराने वाला हूँ CCR complete chapter revision. अगर किसी ने इस चैप्टर की वीडियोस नहीं देखी, प्रैक्टिस नहीं की, क्वेश्चंस नहीं किए, इसको पता नहीं क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, बस नाम पता है कि भाई सिलेबस में रेशनल नंबर है, तो बेटा घबराने वाली बात नहीं है। आपने क्लिक किया है बिल्कुल सही वीडियो पर, एकदम ज़बरदस्त वीडियो पर आपने क्लिक किया है, क्योंकि इस वीडियो का नाम है, क्या नाम है सर? इस वीडियो के स्टार्टिंग में लिखा है, ध्यान से देखिए क्या लिखा है, कंप्लीट चैप्टर। बेटा क्या लिखा है? कंप्लीट चैप्टर। मतलब इस पर्टिकुलर वीडियो में, इस चैप्टर में जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं, जितने भी टॉपिक हैं, सब पर मैं आपकी मास्टरी कराऊंगा। और ऐसा नहीं कि मैंने आपको टॉपिक पढ़ाया और बस फिर नेक्स्ट टॉपिक पढ़ा दिया, ना, बिल्कुल ना। टॉपिक पढ़ाने के बाद उसके क्वेश्चंस भी होंगे, अलग अलग वैरायटी के, हर वैरायटी के क्वेश्चंस होंगे, ताकि एकदम सेट हो जाए वो कॉन्सेप्ट। अंडरस्टूड? चाहे आप कोई भी बोर्ड में हो, किसी भी बोर्ड से हो, नो वरीज। अगर आपके चैप्टर रेशनल नंबर, आपके सिलेबस में चैप्टर है रेशनल नंबर, तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किया है, क्योंकि इस वीडियो में सब कुछ होने वाला है। सब कुछ मतलब सब कुछ। अभी स्टार्टिंग में आपको मैं दिखाऊंगा कौन कौन से टॉपिक्स अपन को कवर करने हैं, और टॉपिक्स को इस तरह से लिया गया है जो मतलब बेसिक स्टार्टिंग में और उससे कनेक्ट हो गए आगे, फिर आगे, फिर आगे, फिर आगे, फिर आगे। ऐसे नहीं ncert कोई सा टॉपिक का पढ़ा दिया, कोई सा टॉपिक का पढ़ा दिया, ना, बिल्कुल ना। कैसे कनेक्ट हुआ हुआ है? इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगा हुआ है अकॉर्डिंग टू the concepts. समझ में आ गई बात? तो बात चल रही है rational number class 7 maths की। I know that this chapter is in your class 8 as well, but कोई बात नहीं है, अभी 7th है तो 7th के अकॉर्डिंग अपन काम कर रहे हैं। ऑल राइट बच्चों, तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। क्लास स्टार्ट करने से पहले let me tell you about Magnet Brains. Magnet Brains अकेला इकलौता ऐसा प्लेटफॉर्म जो प्रोवाइड कर रहा है हाई क्वालिटी एजुकेशन। यहाँ पर आपको किंडरगार्टन KG से लेकर 12th तक सारी क्लासेस के सारे सब्जेक्ट कोर्सेज मिल जाते हैं बिल्कुल फ्री में। यस, आपने सही सुना, सारी क्लासेस के सारे सब्जेक्ट कोर्स बिल्कुल फ्री में, चाहे कॉन्सेप्चुअल वीडियोस हो, इस तरह के CCR complete chapter revision one shot हो, और MIQs, MCQs, DPPs, daily practice problems, multiple choice questions, most important questions, subjective, objective, top 20, top 30, top 50, इस तरह की सीरीज भी आपको मिल जाएंगी। सब कुछ मिलेगा बॉस, क्योंकि हमारे पास है मोर देन 44,000 वीडियोस अवेलेबल। और ये सब चीज़ें आपको मिलने वाली हैं हिंदी में, इंग्लिश में, UP board, Bihar board, CBSE board, Hindi medium, CBSE board, English medium, MP board, सारे बोर्ड्स के लिए। आ गया समझ? हाँ सर समझ में आ गया। कहाँ कहाँ मिलेगी? हमारे तीनों प्लेटफॉर्म पर मिलेगी, हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिएगा, प्लेलिस्ट बनी हुई है। हमारी वेबसाइट पर, कौन सी वेबसाइट? www.magnetbrains.com, और हमारी ऐप पर, सेम नेम से ऐप है प्ले स्टोर पर। ठीक है बॉस, चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास।
तो समझ में बढ़िया करके आ गया है, अपन पढ़ने जा रहे हैं रेशनल नंबर। ऑल राइट, तो भाई देखिए क्या क्या हम पढ़ेंगे आज की क्लास में, क्या क्या हम पढ़ेंगे आज की क्लास में, ध्यान से देख लीजिएगा भाई। आज की क्लास में हम जानेंगे what are rational numbers, rational numbers क्या होते हैं। बहुत ज़्यादा डिटेल में इसको हम ग्रैप्स कर लेंगे अपने अंदर। All right, understood what are rational number, standard form क्या होती है रेशनल नंबर की और कैसे फाइंड की जाती है, इक्विवेलेंट rational numbers क्या होते हैं, कैसे फाइंड किए जाते हैं, नंबर लाइन पर rational numbers कैसे रिप्रेजेंट किए जाते हैं, चाहे वो कोई सा भी रेशनल नंबर हो, पॉजिटिव हो, निगेटिव हो, कोई सा भी रेशनल नंबर हो, नंबर लाइन पर किस तरह से रिप्रेजेंट किया जाएगा ये हम देखेंगे। फिर हम देखेंगे दो रेशनल नंबर के बीच में रेशनल नंबर कैसे निकाला जाता है। तो भाई rational number between two rational numbers we can find with the help of two methods. Yes, method 1 and method 2. Method 1 is by equivalent rational number method and method 2 is by mean method, which is also called average method. तो ये हम पढ़ेंगे। ऑल राइट, दोनों मेथड से हम रेशनल नंबर निकालेंगे दो रेशनल नंबर के बीच में। उसके बाद अपन पढ़ेंगे कंपैरिजन, मतलब दो रेशनल नंबर को कंपेयर कैसे करते हैं, कैसे पता करते हैं which number is bigger, which number is smaller. आ रहा है समझ में? हाँ सर समझ में आ रहा है। उसके बाद हम पढ़ेंगे boss identities, additive identity, multiplicative identity. फिर पढ़ेंगे हम inverse, additive inverse, multiplicative inverse. क्या होता है ये, क्या होता है ये, बहुत डिटेल में हम करेंगे, समझेंगे और इन पर अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करेंगे। Correct, additive identity, multiplicative identity, additive inverse, multiplicative inverse. उसके बाद हम देखेंगे भाई operations on rational number, rational numbers को ऐड कैसे करते हैं, रेशनल नंबर को सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं, दो रेशनल नंबर का मल्टीप्लाई कैसे होता है और दो रेशनल नंबर का डिवाइड कैसे होता है, ये सब हम अच्छे से जान लेंगे बॉस। आ गया समझ में? हाँ सर समझ में आ गया, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। ऑल राइट, एक काम कर लीजिएगा, ये सब आप लिख लीजिएगा जल्दी से, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और जैसे जैसे कॉन्सेप्ट्स तैयार होते जाएं वैसे वैसे आप टिक लगाते जाएं। इससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा और आपका एकदम क्लियर हो जाएगा विजन कि हमने कितना कर लिया है, कितना करना बाकी है। बस यही करना है भाई इस चैप्टर में। ये जो मैंने सब लिखा है आपको अभी एक्सप्लेन किया है, नोट कर लीजिएगा जल्दी से। हो गया स्क्रीनशॉट, ये और ले लीजिएगा जल्दी से। यस सर लिख लिया, बहुत बढ़िया भाई। तो शुरू करते हैं भाई आज की क्लास, स्टार्ट करते हैं what are rational numbers. What are rational numbers से करते हैं इसको स्टार्ट। बच्चों रेशनल नंबर क्या होते हैं बेटा, ये डायग्राम बना हुआ है, इस डायग्राम की भी बात करेंगे अभी। पहले मैं आपको रेशनल नंबर की डेफिनेशन बताता हूँ। मतलब अगर कोई पूछे कि रेशनल नंबर क्या होता है तो आप क्या कहेंगे? तो आप कहेंगे कोई भी नंबर जिसको हम न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर की फॉर्म में लिख सके, पूरी बात सुनो अभी, कोई भी नंबर जिसको हम एक्सप्रेस कर सके p upon Q की फॉर्म में। P upon Q से मेरा मतलब है, p upon Q से मेरा मतलब है भाई न्यूमरेटर अपॉन डेनोमिनेटर। बात समझ में आ रही है? Numerator upon denominator, numerator upon denominator की फॉर्म में जिसको हम लिख सके। न्यूमरेटर अपॉन डेनोमिनेटर मतलब लाइक this, कुछ यहां पर कुछ यहां पर। ऑल राइट, आया समझ? हाँ सर। बेटा आपको अगर पता है इसको क्या कहते हैं, ये जो लाइन सी है इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, अगर आप ये जानते हैं तो मुझे कमेंट करके बताइए। अगर आप ये जानते हैं इस लाइन को कहते क्या है, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना बच्चों। ऑल राइट भाई, ऑल राइट, ठीक है भाई। चलिए, तो जो नंबर न्यूमरेटर अपॉन डेनोमिनेटर की फॉर्म में लिखा जा सके, जिसमें न्यूमरेटर और डेनोमिनेटर दोनों इंटीजर्स हों, न्यूमरेटर और डेनोमिनेटर दोनों इंटीजर्स हों और डेनोमिनेटर में जीरो ना हो, तो भाई क्या क्या कंडीशन है? न्यूमरेटर अपॉन डेनोमिनेटर की फॉर्म हो, न्यूमरेटर एंड डेनोमिनेटर दोनों इंटीजर हो और डेनोमिनेटर जीरो के इक्वल ना हो। ये तीन कंडीशंस है भाई। ऑल राइट सर, आ गया समझ? हाँ सर। चलिए कुछ एग्जांपल्स की बात कर लेते हैं, कुछ एग्जांपल्स की बात कर लेते हैं। बहुत ध्यान से आपको देखना है भाई। कुछ एग्जांपल्स की बात अपन कर रहे हैं, जैसे कि 2/3, 2/3 अपॉन में है ना, न्यूमरेटर अपॉन डेनोमिनेटर है ना, हाँ जी। 2 और 3 दोनों इंटीजर है ना, हाँ जी। डेनोमिनेटर जीरो तो नहीं है, नहीं है जी, तो ये है rational number. -2 upon -3, numerator upon denominator, numerator and denominator both are integers and denominator is not equal to 0। आ गया समझ? हाँ सर। -2 upon 5, -5 upon 4, correct. और क्या, और देखिए और एग्जाम्पल्स हैं अभी तो, जैसे कि 0। सर 0, क्या 0 भी रेशनल नंबर है? हाँ जी, 0 रेशनल नंबर है, क्योंकि 0 can be express as 0 upon 1। भाई अगर कोई भी नंबर लिखा है आपके सामने, कोई नेचुरल नंबर लिखा है, कोई होल नंबर लिखा है या कोई इंटीजर लिखा है, कोई भी नेचुरल नंबर, कोई भी होल नंबर, कोई भी इंटीजर, जैसे कि 2 3 0 -1 -5, कोई रेशनल, कोई भी इंटीजर, कोई भी नेचुरल नंबर, कोई भी होल नंबर अगर लिखा है, उसके अपॉन में आप 1 एज्यूम कर सकते हैं, करेक्ट। देखिए रेशनल नंबर की फॉर्म में एक्सप्रेस हो गया।
2/1, 3/1, 0/1, -1/1, -5/1। Numerator and denominator, numerator and denominator both are integers and there is no zero in denominator, so they all are rational number. तो हम कह सकते हैं, हम क्या कह सकते हैं, every natural number is rational number, every whole number is rational number, every integer is rational number. देखिए natural number, whole number, integer सब रेशनल नंबर के रीजन में आ रहे हैं। ये जो बड़ा वाला रीजन है ये रेशनल नंबर का रीजन है। बात समझ में आ रही है? ये सब रेशनल नंबर के रीजन में आ रहा है। तो every natural number, every whole number, every integer is rational number, but rational number इन सब के अलावा भी होते हैं। अगर कोई number natural number, whole number, integer नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो रेशनल नंबर नहीं हो सकता। हो सकता है, हो सकता है, क्योंकि ये बहुत वाइड वैरायटी है, इसकी बहुत वाइड वैरायटी है। देखिए कुछ नंबर्स यहाँ लिखे होंगे इस जगह जो कि रेशनल नंबर है लेकिन integer, whole number, natural number नहीं है, जैसे कि 0.2, जैसे कि 0.2। बात समझ में आ रही है? आ रही है नहीं आ रही है? हाँ सर आ रही है। तो हम कह सकते हैं every natural number, every whole number, every integer are rational numbers, but every rational number is not integer, every rational number is not whole number, every rational number is not natural number. Correct? आ गई बात समझ? हाँ सर बात समझ में आ गई, बहुत बढ़िया भाई, क्लियर है बिल्कुल? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। तो मेरे कहने का मतलब ये है, हर नेचुरल नंबर, हर होल नंबर, हर इंटीजर के अपॉन में 1 हम एज्यूम कर सकते हैं। यही मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, आप देखिए, by assuming q equal to 1। Q का मतलब डेनोमिनेटर, q का मतलब डेनोमिनेटर, ध्यान से देखिए। By assuming q equal to 1, we can represent all natural numbers, whole numbers and integers in rational number. All right students, as rational numbers. They are infinite in number. ये कितने हैं? Infinite है नंबर है, मतलब अनगिनत रेशनल नंबर है। ये है अनगिनत रेशनल नंबर। बात समझ में आ गई क्या? हाँ सर बात समझ में आ गई। क्लियर है बिल्कुल? हाँ सर क्लियर है। ऑल राइट, तो समझ में आया? हाँ सर समझ में आ गया। ऑल राइट भाई, ऑल राइट, क्लियर है बच्चों? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है, करेक्ट। तो आप इसको नोट कर लीजिएगा भाई, इसको अच्छे से नोट कर लीजिएगा। ये कुछ एग्जाम्पल्स हमने लिए हैं रेशनल नंबर्स के, ये कंडीशंस हैं, करेक्ट। इसको चाहे आप ना लिखें, लेकिन ये जो लिखा है प्रिंट जो है पहले से, इसको आप कर लीजिएगा भाई जल्दी से। क्लियर है बिल्कुल? हाँ सर क्लियर है। रेशनल नंबर क्या होते हैं समझ में आ गए हैं, और थोड़ा थोड़ा और एडिशनल हमने जाना है। एक बात और मैं आपको बता देता हूँ रेशनल नंबर के बारे में, यहाँ पर ही लिख देता हूँ मैं। They are represented by represent by, rational number represent by capital Q। जैसे नेचुरल नंबर कैपिटल N से रिप्रेजेंट होते हैं, होल नंबर W से रिप्रेजेंट होते हैं, इंटीजर्स Z से रिप्रेजेंट होते हैं, करेक्ट। ऐसे ही रेशनल नंबर Q से रिप्रेजेंट होते हैं। ऑल राइट स्टूडेंट्स, आया समझ में? हाँ सर। बेटा ये इंपॉर्टेंट स्लाइड थी, इसको आप जल्दी से कर लो नोट प्यारे बच्चों। हो गया नोट? हाँ जी सर हो गया। तो rational numbers क्या होते हैं सारी बात समझ में आ गई है। तो एक क्वेश्चन है आपके सामने, if x upon y is a rational number then which of the following statement is true. अगर x upon y कोई रेशनल नंबर है तो कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है? भाई x upon y अगर रेशनल नंबर है तो x और y क्या होंगे? अगर x upon y rational number है तो x and y होंगे भाई इंटीजर्स, एंड y क्या होगा? y zero के इक्वल नहीं होगा। ऑल राइट, तो देखते हैं options. Y will always be a whole number, क्या y हमेशा होल नंबर होगा? क्यों होगा हमेशा whole number? y negative number भी हो सकता है, निगेटिव इंटीजर भी हो सकता है। ऑल राइट, तो ये not true. X can not be equal to zero, x zero नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? जीरो हो सकता है। देखिए 0 upon 1, 0 can be written like this, 0 upon 1, 0 upon 11 भी हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता x zero? हो सकता है भाई, x के लिए कोई बाउंडेशन नहीं है, x कोई सा भी इंटीजर हो सकता है, y भी कोई सा भी इंटीजर हो सकता है, लेकिन एक यहां पर रिस्ट्रिक्शन है, y zero नहीं होना चाहिए, डेनोमिनेटर में जीरो नहीं होना चाहिए। अगर डेनोमिनेटर में जीरो हो जाएगा तो भाई वो कहलाएगा not defined, वो कहलाएगा not defined. कोई नंबर डिफाइंड होगा ही नहीं, कोई नंबर डिफाइंड होगा ही नहीं। बात समझ में आ गई? हाँ सर बात समझ में आ गई। तो ये भी हमारा फॉल्स हुआ। Next, y can not be equal to zero, क्या y zero नहीं हो सकता? बिल्कुल सही बात, y है डेनोमिनेटर में, जीरो नहीं हो सकता। ऑल राइट, लास्ट क्या है? X upon y will always be positive number. क्यों भाई, क्यों होगा पॉजिटिव? ऐसे भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है। रेशनल नंबर तो पॉजिटिव भी होते हैं, नेगेटिव भी होते हैं। रेशनल नंबर पॉजिटिव भी होते हैं और नेगेटिव भी होते हैं। ये बात आपको क्लियर हो गई होगी जब मैंने आपको बताया x और y दोनों इंटीजर होते हैं। अब इंटीजर्स नेगेटिव भी होते हैं तो रेशनल नंबर नेगेटिव भी होंगे। क्लियर है? ठीक है, तो ये ऑप्शन हमारा भाई ठीक हुआ, ये भी हमारा गलत हुआ। ऑल राइट स्टूडेंट्स, क्लियर है बिल्कुल? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है, नोट कर लो भाई। ऑल राइट, नोट कर लीजिएगा इसको जल्दी से बच्चों।
ओके स्टूडेंट्स, तो क्वेश्चन हुआ सॉल्व। और भाई ये अच्छा क्वेश्चन था एक, इस क्वेश्चन की हेल्प से रेशनल नंबर का कॉन्सेप्ट और ज़्यादा क्लियर हो गया। ठीक है, तो बढ़ते हैं आगे boss. Check whether the following statements are true और फॉल्स। एक बार पढ़ लेते हैं। All natural numbers are whole numbers, all whole numbers are integers, all integers are rational numbers, all the fractions are not rational number but all the rational number are fraction, zero is a rational number. बहुत बढ़िया भाई। तो यहां पर मुझे एक कॉन्सेप्ट दिखाई दिया, मुझे एक कॉन्सेप्ट दिखाई दिया ये वाला, all fractions are not rational number but all rational number are fractions. बेटा आप में से कितने बच्चे ऐसे हैं जो रेशनल नंबर को फ्रैक्शन समझते हैं या फ्रैक्शन नंबर को रेशनल नंबर समझते हैं? आप मुझे कमेंट करके बताइए अगर आप रेशनल नंबर और फ्रैक्शन में कंफ्यूज हो रहे हैं तो, क्योंकि रेशनल नंबर भी मैंने आपको बताया p upon q की फॉर्म में होता है और फ्रैक्शन भी ऐसा ही होता है न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर में। तो बेटा इस क्वेश्चन को करने से पहले I will tell you about fraction versus rational number. देखिए fraction, what is a fraction? A fraction is a part of whole. Fraction क्या है? A fraction is a part of whole. Fraction एक होल का पार्ट है, एक होल का पार्ट है। कैसे? होल कौन सा वाला होल? WHOLE वाला whole. Suppose this is a cake, suppose this is a cake, और केक के हो गए भाई 4 पार्ट्स। कितने पार्ट? 4 इक्वल पार्ट हो गए केक के, करेक्ट। इस एक पार्ट को आप कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? आप लिखेंगे 1/4। आपको मैंने पढ़ाया था फ्रैक्शंस वाले चैप्टर में, 1 part out of 4 part 1/4। आपके मार्क्स आए सपोज 10 में से 8, तो कैसे लिखा आपके टीचर ने? 8/10, करेक्ट। आ रहा है समझ में? हाँ सर समझ में आ रहा है। तो fraction is a part of whole, मतलब होल क्या होता है? होल नंबर या तो जीरो होगा या फिर पॉजिटिव होगा, और पॉजिटिव का जो पार्ट होगा, पॉजिटिव का जो पार्ट होगा वो भी पॉजिटिव होगा। बात समझ में आई? पॉजिटिव का जो पार्ट होगा वो भी पॉजिटिव होगा। तो फ्रैक्शंस क्या होते हैं हमेशा? फ्रैक्शंस क्या होते हैं हमेशा? फ्रैक्शंस क्या होते हैं जल्दी बताइए। फ्रैक्शंस भाई हमेशा पॉजिटिव होंगे। Fractions are always positive.
Fractions are always positive, but rational number, भाई रेशनल नंबर में तो कुछ इस तरह की बात ही नहीं है। रेशनल नंबर में तो कुछ इस तरह की मैंने बात ही नहीं बताई आपको, पार्ट ऑफ होल समथिंग नहीं। रेशनल नंबर तो नेगेटिव भी हो सकते हैं, पॉजिटिव भी हो सकते हैं। रेशनल नंबर पॉजिटिव भी होंगे और नेगेटिव भी होंगे। जो पॉजिटिव वाले रेशनल नंबर होते हैं उनको कहते हैं फ्रैक्शंस, फ्रैक्शंस, और जो नेगेटिव वाले हैं वो not fraction, वो फ्रैक्शन नहीं कहलाएंगे। बात समझ में आ गई? अंडरस्टूड? जो पॉजिटिव वाले होंगे वो फ्रैक्शंस कहलाएंगे, जो नेगेटिव वाले होंगे वो not fraction. मतलब ये हुआ, क्या मतलब हुआ सर जल्दी बताइए बेटा। मतलब ये हुआ, नोट में लिख रहा हूं ये वाली बात, every fraction is rational number, every fraction is rational number, every rational number, every rational number is not fraction. हर, आप देखिए रेशनल नंबर के बॉक्स में फ्रैक्शन है, रेशनल नंबर के रीजन में फ्रैक्शन है, तो every fraction is a rational number. लेकिन कुछ रेशनल नंबर ऐसे हैं जो फ्रैक्शन से आउट जा रहे हैं, मतलब वो रेशनल नंबर है लेकिन फ्रैक्शन नहीं है। जैसे कि -2/3, 2, राइट, -2/3, -3/8। आया समझ में? हाँ सर समझ में आया। क्लियर है बिल्कुल? इसको आप अच्छे से नोट कर लीजिएगा भाई। Correct. Fractions are always positive but rational number are positive and negative both. आया समझ में? हाँ सर समझ में आया। इसको आप अच्छे से नोट कर लीजिएगा, फिर हम करेंगे वो क्वेश्चन जो अभी मैंने आपको दिखाया था। करेक्ट, नोट कर लीजिएगा जल्दी से प्यारे बच्चों। हो गया नोट? हाँ सर हो गया। चलिए अब क्वेश्चन करेंगे। अब हमारे अच्छे से समझ में आ गया है। इस क्वेश्चन को करने से पहले एक डायग्राम मैं यहाँ बनाऊंगा। Natural number, natural number, whole number, integers, rational number. ठीक है, चलिए देखिए, every natural number is whole number, every natural number is whole number, every natural number is integer, every natural number is rational number. ध्यान से देखना, every natural number is whole number, ये तो हो गया। Every whole number is integer, every whole number is rational number, every integer is rational number. बात समझ में आई? मतलब नीचे से ऊपर की तरफ जा रहे हैं तो सब हो रहे हैं। नेचुरल नंबर होल नंबर भी है, नेचुरल नंबर इंटीजर भी है, नेचुरल नंबर रेशनल नंबर भी है, होल नंबर इंटीजर भी है, होल नंबर रेशनल नंबर भी है, इंटीजर रेशनल नंबर भी है। ऊपर से नीचे को ट्रू नहीं है। Every rational number is not integer, every rational number is not whole number, every rational number is not natural number, every integer is not whole number, every integer is not natural number, every whole number is not natural number. Correct? नीचे से ऊपर को ट्रू है, ऊपर से नीचे को फॉल्स है। तो देखिए भाई, इस डायग्राम के थ्रू इस तरह का कोई सा भी क्वेश्चन आप आराम से कर सकते हैं और ऐसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो देखिए, all the natural numbers are whole number, all the natural numbers are whole number. Natural number के ऊपर होता है होल नंबर, नेचुरल नंबर का रीजन होल नंबर में आता है। तो every natural number are whole number. क्या हर नेचुरल नंबर होल नंबर होगा? ट्रू। हर नेचुरल नंबर होल नंबर होगा, हर नेचुरल नंबर होल नंबर होगा। All whole number are integer, her whole number integer होगा, हाँ ट्रू, हर होल नंबर इंटीजर होगा। देख सकते हो नीचे से ऊपर जा रहा है। इन दोनों का उल्टा फॉल्स हो जाएगा भाई। कैसे? All natural numbers are whole number है, अगर all whole number are natural number करते हैं फॉल्स, क्योंकि जीरो जीरो होल नंबर है लेकिन नेचुरल नंबर नहीं है। करेक्ट। थर्ड देखिए, all the integers are rational number. देखिए इंटीजर से ऊपर जा रहा है rational number, true. Next, all the fractions are not rational number but all the rational number are fraction. All the fractions are not rational number. क्या सारे फ्रैक्शन रेशनल नंबर नहीं होते? बट सारे रेशनल नंबर फ्रैक्शन होते हैं? फॉल्स। यहां लिखा है all fractions are not rational number, जबकि सारे फ्रैक्शन रेशनल नंबर होते हैं। और लिखा है all the rational number are fractions, सारे रेशनल नंबर फ्रैक्शंस लिखा है होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है। आपको मैंने समझाया अभी क्यों। Zero is a rational number, true. Zero rational number है because zero can be express as 0 upon 1, where numerator and denominator both are integers and denominator is not equal to 0. Clear? बिल्कुल एकदम जबरदस्त ये क्वेश्चन था, नोट कर लो इस डायग्राम के साथ बच्चों, नोट it down quickly प्यारे बच्चों।
ओके स्टूडेंट्स, तो बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं, next concept, standard form of rational number. भाई स्टैंडर्ड फॉर्म को हम कह देते हैं लोएस्ट फॉर्म, स्टैंडर्ड फॉर्म को हम कह देते हैं simplest form. Standard form, simplest form, lowest form, simplified form, ये सब एक ही बात है। और भाई ये सुपर इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। ये सुपर इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट इसलिए नहीं है कि एग्जाम में आएगा स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करो, एग्जाम में आएगा लोएस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करो, इसलिए ये इंपॉर्टेंट नहीं है। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है, लाइफ में कभी भी हम मैथ्स करें, फिजिक्स करें, केमिस्ट्री करें, कोई भी न्यूमेरिकल वाला काम करें, कोई सी भी क्लास में कोई सा भी मैथ का क्वेश्चन करें, आंसर हमेशा हमें सिंपलेस्ट फॉर्म में ही देना है। अगर कोई आंसर आपका 2/4 आया तो आप उसको 1/2 लिखते होंगे, यस और नो। अगर आप नहीं लिखते होंगे तो कभी कभी ऐसा होता होगा कि आपका आंसर ठीक तो आ गया लेकिन आंसर शीट से मैच नहीं हुआ, और आपने अपने टीचर से कहा सर मेरा आंसर गलत है, टीचर ने बोला गलत नहीं है दोनों ठीक है। ऐसा हुआ है ना? अगर आपने ऐसी कंडीशन फेस की है तो मुझे कॉमेंट करके ज़रूर बताना बच्चों। ओके भाई, ठीक है। तो क्या है भाई standard form, lowest form, simplified form या फिर सिंपलेस्ट फॉर्म, इसका मतलब क्या होता है बेटा? ये ऐसी फॉर्म है रेशनल नंबर की, ये ऐसी फॉर्म है रेशनल नंबर की जहां पर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को प्राइम होते हैं। को प्राइम मतलब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों का कोई कॉमन फैक्टर नहीं होता वन के अलावा। बेटा वन तो सबका फैक्टर होता ही है, वन तो सबका फैक्टर होता ही है, तो वन की तो बात ही मत करो। लेकिन एक ऐसी फॉर्म जहां पर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को प्राइम हो, जहां पर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों का कोई कॉमन फैक्टर ना हो वन के अलावा, जहां पर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का कोई कॉमन फैक्टर ना हो वन के अलावा, कॉमन डिवाइजर ना हो वन के अलावा। और अभी बात कंप्लीट नहीं हुई है, और denominator should be positive, denominator should be positive. जैसे कि 1/2 minus 1/2, 4/5 minus 4/7, 11/12 minus 11/13, 10/11, 25/4, ये सब क्या है? These all are simplest form. आप देख लीजिएगा 1 और 2 का कोई कॉमन फैक्टर नहीं है 1 के अलावा, 1 और 2 का कोई कॉमन फैक्टर नहीं है 1 के अलावा, 4 और 5 का कोई कॉमन फैक्टर नहीं है 1 के अलावा। ऐसा कोई भी नंबर नहीं है जो 25 और 4 दोनों को डिवाइड कर दे 1 के अलावा। ऐसा कोई भी नंबर नहीं है 10 और 11 दोनों को डिवाइड कर दे 1 के अलावा। और आप ध्यान से देखिए डिनोमिनेटर सबके पॉजिटिव है, डिनोमिनेटर सबके पॉजिटिव है। तो आप पढ़ सकते हैं भाई, क्या पढ़ सकते हैं? डेफिनेशन पढ़ सकते हैं, A rational number a upon b is said to be standard form if a and b are integers having no common divisor. A and b are integers having no common divisor other than 1. 1 के अलावा कोई divisor common नहीं होना चाहिए and b is positive. B होना चाहिए positive, correct? आ गया समझ में? जल्दी से कर लो इसको नोट, फिर हम करेंगे कुछ क्वेश्चन को रिड्यूस, कुछ क्वेश्चन को सॉल्व स्टैंडर्ड फॉर्म में। नोट कर लीजिएगा जल्दी से बच्चों। हो गया नोट? हाँ सर हो गया, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। चलिए ऑलमोस्ट सभी चैप्टर में ये क्वेश्चन करने को मिल जाते हैं। Express each of the following rational number in standard form. बेटा क्या लिखा है? Express each of the following rational number in standard form. Question में स्टैंडर्ड वर्ड रिप्लेस हो सकता था लोवेस्ट से, स्टैंडर्ड वर्ड रिप्लेस हो सकता था सिंपलेस्ट से, लेकिन क्वेश्चन चेंज नहीं होता, क्वेश्चन का मतलब चेंज नहीं होता। ऑल राइट, क्योंकि आपको बता दिया standard form, lowest form, simplest form एक ही बात है। बहुत बढ़िया भाई, तो देखते हैं भाई, अब हम समझेंगे, हमने समझ लिया सिंपलेस्ट फॉर्म क्या होती है, अब देखेंगे कैसे हम सिंपलेस्ट फॉर्म में रिड्यूस करते हैं। भाई देखिए, मैं आपको दो मेथड्स बताऊंगा, अभी आप अपना दिमाग लगाइए। ऐसा कोई नंबर देखिए 12 और 30 दोनों को डिवाइड करते हैं, ऐसा कोई नंबर जो 12 और 30 दोनों को डिवाइड करते हैं। सर ऐसे तो बहुत सारे नंबर हैं, रियली बहुत सारे नंबर हैं सर। 1, भाई 1 तो होगा ही होगा, 1 तो आपको कहना ही नहीं, 1 तो हर नंबर को डिवाइड करता ही है, 1 की तो बात ही मत करो, 1 तो सुपर पावर है, 1 के अंदर तो 1 की तो बात ही मत करो। बात चल रही है 1 के अलावा। हाँ सर 2, ठीक है बेटा 2 है ना, वेरी गुड, बहुत बढ़िया बात। क्या करेंगे, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को दोनों को डिवाइड करेंगे 2 से। भाई दोनों को सेम नंबर से डिवाइड करेंगे, करेक्ट, जब भी तो कॉमन फैक्टर कहलाएगा 2, ठीक है। 12 को 2 से डिवाइड किया 6, अपोजिट साइन -6, 30 को डिवाइड किया 2 से 15। सर मैंने कहा था ना आपसे बहुत सारे नंबर हैं, 3 भी तो है, 6 और 15 को 3 डिवाइड कर देगा। क्या हम इसको सिंपलेस्ट फॉर्म कह सकते हैं? बिल्कुल नहीं कह सकते भाई। आपने चाहे डिवाइड एक बार करा हो या 20 बार करा हो, जब तक फाइनल रिजल्ट, फाइनल आंसर में न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को प्राइम नहीं होंगे, को प्राइम नंबर वो नंबर जिनका कॉमन फैक्टर 1 के अलावा नहीं होता कोई भी, तब तक वो सिंप्लीफाइड फॉर्म नहीं कहलाएगी, और डिनोमिनेटर पॉजिटिव भी होना चाहिए। तो भाई 6 और 15 दोनों 3 से डिवाइड हो जाएंगे, 6 और 15 दोनों 3 से डिवाइड हो जाएंगे। तो 6 और 15 दोनों को डिवाइड करिए 3 से, -2/5। क्या डिनोमिनेटर पॉजिटिव है? हाँ है। क्या न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को प्राइम है? हाँ है, करेक्ट। तो ये क्या हो गई भाई? ये हो गई standard form, simplest form. All right, is in question standard के नाम से था तो स्टैंडर्ड ही हम लिखेंगे, जिस तरह पूछा जाएगा उस तरह हम लिखते हैं। आ गया समझ? हाँ सर समझ में आ गया, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया, क्लियर है बिल्कुल? हाँ सर क्लियर है। चलिए नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। नेक्स्ट पार्ट है -14/49। ऐसा नंबर जो 14 और 49 दोनों को डिवाइड कर रहा है। सर 7, 7 2 ज़ा 14, 7 7 ज़ा 49, तो क्या करेंगे, दोनों को डिवाइड कर देंगे 7 से भाई, तो ये हुआ -2/7। क्या डिनोमिनेटर पॉजिटिव है? हाँ है। न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को प्राइम है? हाँ है। तो -2/7 is in standard form. आ रहा है समझ? हाँ सर समझ में आ रहा है बेटा। यह है कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। रिवीजन तो मैं आपको एक घंटे में करा देता पूरे चैप्टर का, लेकिन उससे आपके कॉन्सेप्ट तो समझ में आते, प्रैक्टिस नहीं हो पाती, कॉन्सेप्ट को अप्लाई नहीं कर पाते अच्छे से। लेकिन ये लेंथी तो है, बट सब कॉन्सेप्ट पर बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस अपन करेंगे, हर तरह के क्वेश्चंस अपन करेंगे, चाहे हर तरह का एक एक ही करें, लेकिन करेंगे ताकि हमारे कॉन्सेप्ट को स्ट्रेंथ मिले। यस और नो? वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक कर दो जल्दी से बेटा। चलिए सर दो पार्ट हो चुके भाई, ठीक। सर आप कुछ ये कह रहे थे कि दो मेथड है, क्या मेथड? ये तो आप वही कर रहे हैं जो बताया आपने, डिवाइड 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 करते रहे, कर रहे हैं, बार बार कर रहे हैं, जब तक न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को प्राइम नहीं आ रहा। डिवाइड कहीं एक बार में आ रहा है, कहीं दो बार में आ रहा है, हो सकता है कहीं कहीं तीन बार करना पड़े। हाँ सर बिल्कुल सही बात है। तो बेटा मैंने आपसे कहा था, और जब कहा था तो मैं आपको बताऊंगा भी, इसको आप नोट करो। ये जो थर्ड वाला पार्ट है इसको हम दूसरे मेथड से करेंगे। मेथड कौन सा सर? सारी बात होगी, इसको आप पहले नोट कर लो बच्चों जल्दी से। ऑल राइट, आ गया समझ? हाँ सर समझ में आ गया, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया, ठीक है।
Third 24 upon -64। Sir इसमें तो डेनोमिनेटर भी नेगेटिव है। बेटा डेनोमिनेटर नेगेटिव है तो पहले इसको पॉजिटिव कर लो, बाकी सारी बात होगी बाद में। पहले इसको पॉजिटिव कर लो, बाकी सारी बात होगी बाद में, कभी बाद में छूट जाए तो ठीक है। कैसे करेंगे पॉजिटिव बेटा? ये कोई नया मेथड नहीं है, ये हर काम, हर क्वेश्चन में यही काम करना है आपको। मेथड तो अभी बताया भी नहीं मैंने आपको भाई। -64 है, अगर आप इसको -1 से मल्टीप्लाई कर दो तो ये +64 होगा। सर ऐसे कैसे आप मल्टीप्लाई कर दोगे डेनोमिनेटर से? ऐसे कैसे आप मल्टीप्लाई कर दोगे डेनोमिनेटर से? मर्जी आया करोगे, जो मर्जी आया वो करोगे। बेटा मेरी पूरी बात सुनो, डेनोमिनेटर से मल्टीप्लाई किया है, बैलेंस करने के लिए न्यूमरेटर से भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सेम नंबर से। अब खुश? हाँ सर अब सही है, ठीक है। 24 की मल्टीप्लाई बन जाएगी 24, minus plus minus minus, opposite sign है तो नेगेटिव। सर हम तो डायरेक्ट कर देते हैं ऐसे, आप तो इतना लंबा कर रहे हो, हम तो ऐसे करते हैं 24 अपॉन -64 तो -24 अपॉन 64। बेटा मैं भी ऐसे करता हूँ, मैं भी ऐसे ही करता हूँ, लेकिन कोई कोई बच्चा क्लास में पूछता है सर ये कैसा आया, तो बेटा हुआ यही काम है, ये काम हमने मन मन में किया है, हुआ यही काम है, ये काम हमने मन मन में किया है। तो आप डायरेक्ट कर सकते हो तो कर लो, कोई बात नहीं, लेकिन पता होना चाहिए कि क्यों हुआ है। सही है सर? हाँ सर बिल्कुल ठीक। तो भाई ये हो गया -24 अपॉन 64। अभी तक मैंने कोई मेथड नहीं लगाया, कुछ नहीं किया, बस डेनोमिनेटर पॉजिटिव किया, जो कि मैं हर क्वेश्चन में करता। अब देखते हैं मेथड। मेथड की जरूरत क्या है सर, जब समझ में बढ़िया आ रहा है, जब समझ में वो आ ही गया और लिखा हुआ भी नहीं है क्वेश्चन में, तो फिर मेथड क्या कर रहे हो बेटा? देखो इस वाले क्वेश्चन में पहले आपने 2 से डिवाइड किया, आपका काम पूरा बना नहीं, फिर आपने 3 से डिवाइड किया, क्या पता कोई क्वेश्चन ऐसा है, एक बार 2 से डिवाइड कर रहे हैं, फिर 2 से कर रहे हैं, फिर 2 से कर रहे हैं, करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, कब तक करेंगे? टाइम भी तो है कुछ चीज़, टाइम भी तो नहीं होना चाहिए हमारे पास। हाँ सर बात तो सही कह रहे हो। तो बेटा ये जो मेथड मैं आपको बता रहा हूँ दूसरा वाला, इस मेथड का नाम है HCF method. HCF method to reduce, HCF method to reduce a rational number into its standard form. HCF method. यहां पर क्या करते हैं, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों का, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों का HCF find करते हैं। 24 और 64, 24 और 64, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, भाई फैक्टर्स तो बहुत रहे होंगे लेकिन हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है 8। कैसे फाइंड किया सर? देखिए अगर आपसे नहीं आता फाइंड करना तो 24 के सारे फैक्टर्स फाइंड करें। 24 के सारे फैक्टर्स मन मन में देख लें, 1 2 3 8, राइट। 64 के सारे फैक्टर्स 1 2 1 2 4, ऑल राइट। और यहाँ पे 4 6 भी होगा, 4 1 2 4 8। और क्या सर? बेटा देखो इन सब में हाईएस्ट फैक्टर कौन सा है? 8। और एक तरीका और भी है, ऐसे अगर कोई फैक्टर मिस हो गया कोई बात नहीं, इसके आप प्राइम फैक्टर्स फाइंड करें। क्या 24 के और 64 के प्राइम फैक्टर्स फाइंड करें, प्राइम फैक्टराइजेशन करें, उससे भी आपको मिल जाएगा। प्राइम फैक्टर्स, जितने भी प्राइम फैक्टर्स आएंगे उनका प्रोडक्ट भी आपका 8 आ जाएगा। बात समझ में आ रही है? हाँ सर समझ में आ रही है, ठीक है बिल्कुल, हाँ सर ठीक है। तो 8 आ गया इनका HCF। क्या करेंगे अब आप, अब आपको करना क्या है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर, मतलब कहने का ये हुआ न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों की डिवाइड करनी है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर से। 24 की 8 से डिवाइड होगी 3 आएगा, माइनस का आएगा, प्लस माइनस माइनस। 64 की 8 से डिवाइड होगी 8 आएगा। 3 और 8, 3 और 8 दोनों को प्राइम नंबर है कि नहीं? हाँ सर, ऐसा कोई भी नंबर नहीं है जो 3 को और 8 को डिवाइड कर दे 1 के अलावा। तो भाई ये आ गई सिंपलेस्ट फॉर्म, ऑल राइट, या फिर स्टैंडर्ड फॉर्म। और डिनोमिनेटर तो हमने पहले ही कर लिया था, डिनोमिनेटर हमने पहले ही कर लिया था पॉजिटिव। आसान सा क्वेश्चन। तो दोनों मेथड्स आपको समझ में आ गए हैं, नोट कर लीजिएगा जल्दी से बच्चों। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। चलिए नेक्स्ट एंड लास्ट देख लेते हैं। -36 अपॉन 63, दोनों माइनस के हैं, माइनस से माइनस कैंसिल हुआ, ये हुआ 36 अपॉन 63। ये मैंने शॉर्ट में कर दिया, दोनों की -1 से -1 से मल्टीप्लाई की, खत्म हुआ माइनस, या फिर आप कट कर सकते हो ऐसे। हालांकि कट कर रहे हैं अच्छी बात है, बट जो मैथ लग रही है पीछे वो यही लग रही है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की दोनों की -1 से मल्टीप्लाई की। क्लियर है बिल्कुल? आ गया समझ? हाँ सर समझ में आ गया, ठीक है। तो 36 अपॉन 63, 36 और 63 दोनों डिवाइड हो जाएंगे भाई 3 से, तो 3 12 36, 20 12/21। All right students, आ गया समझ में? हाँ सर समझ में आ गया, क्लियर है। 3 1 3, 3 2 6, 3 2 6, 3 1 3। 12 और 21 दोनों 3 से डिवाइड हो जाएंगे। 12 और 21 दोनों 3 से डिवाइड हो जाएंगे, तो आप ऐसे कर सकते हो, 3 4 12, 3 7 21। तो आंसर आया भाई 4/7। न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को प्राइम है, ऐसा कोई भी नंबर नहीं है 1 के अलावा जो 4 और 7 दोनों को डिवाइड कर दे, तो is in standard form. अगर दो बार में डिवाइड करके आंसर आ रहा है तो आप इस वाले मेथड से कर सकते हो, करेक्ट। अगर इजी लग रहा है तो कर सकते हो। देखिए इसको आप हाईएस्ट कॉमन फैक्टर से उससे करें, HCF वाले मेथड से HCF find करें आप 36 और 63 का HCF find करें आप 36 और 63 का, तो HCF आएगा 9, HCF आएगा 9, 9 4 ज़ा 36, 9 7 ज़ा 63। तो क्या करेंगे भाई, 36 और 63 दोनों को आप 9 से डिवाइड कर सकते हो, तो ये होगा 4/7। एक तरीका और भी है, अगर ये माइनस का ही आप ले रहे हैं, प्लस इसको नहीं कर रहे, माइनस का ही आप ले रहे हैं, तो आप -9 से डिवाइड कर सकते हो, आंसर यही आएगा। ऐसे भी आप कर सकते हो। तो एक क्वेश्चन को अलग अलग तरह से अगर आप कर पा रहे हैं, इसका मतलब आपसे मैथ्स अच्छे से आ गई है। किस किस से मैथ्स अच्छे से आ गई है मुझे कमेंट करके बताइए, वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। ऑल राइट बच्चों, तो हमने सिंपलेस्ट फॉर्म अच्छे से सीख लिया है, नोट कर लीजिएगा जल्दी से बच्चों। ओके स्टूडेंट्स, तो बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है equivalent rational number. Equivalent rational numbers बेटा बड़ा इंपॉर्टेंट है कॉन्सेप्ट, बहुत ज्यादा काम आएगा आगे। क्या है सर इक्विवेलेंट rational numbers, चलिए मैं आपको बताता हूँ। इक्विवेलेंट rational numbers वो rational numbers होते हैं जिनकी वैल्यू सेम होती है, जिनकी वैल्यू सेम होती है। इक्विवेलेंट रेशनल नंबर वो नंबर होते हैं जिनकी सिंप्लीफाइड फॉर्म सेम होती है। सिंप्लीफाइड फॉर्म अभी आपको बताया, जिन नंबर्स की सिंप्लीफाइड फॉर्म सेम होती है। कैसे सर, देखिए कैसे।
Two parts are green, 1 and 1 2, two parts are green out of 4। कैसे रिप्रेजेंट होगा? 2/4, 1 2 3 4, 4 parts are green out of 8। कैसे रिप्रेजेंट होगा? 4/8, 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 parts are shaded out of 16, 8 parts are shaded out of 16। कैसे रिप्रेजेंट होगा भाई फ्रैक्शन में? 8/16। अगर आप ध्यान से देखें, तो इन सब की वैल्यू क्या है? हाफ पार्ट ही तो शेडेड है, हाफ पार्ट ग्रीन है। यस और नो? हाफ पार्ट ग्रीन है। इन सारे फ्रैक्शंस, इन सारे rational numbers की वैल्यू इक्वल है। किसके इक्वल है? हाफ के। किसके इक्वल है? हाफ के। आ रहा है समझ में? हाँ सर समझ में आ रहा है। सबकी वैल्यू हाफ के इक्वल है। तो बेटा मैंने यही तो कहा था, ऐसे फ्रैक्शंस, सॉरी ऐसे rational numbers जिनकी वैल्यू इक्वल हो, सेम हो, जिनकी सिंप्लीफाइड फॉर्म सेम हो। 2/4 की सिंप्लीफाइड फॉर्म आएगी सर, 2/4 की सिंप्लीफाइड फॉर्म आएगी 1/2, 4/8 की सिंप्लीफाइड फॉर्म भी 1/2, 8/16 की सिंप्लीफाइड फॉर्म भी 1/2। आप करके देख लीजिएगा सिंप्लीफाई, ये होमवर्क है, आपसे आता है बहुत अच्छे से सिंप्लीफाइड फॉर्म निकालना। इन सबको आप रिड्यूस करके देखिए, स्टैंडर्ड फॉर्म में 1/2 ही आएगी। और एक बात और रह गई, इन rational numbers की शक्ल अलग है। शक्ल मतलब कहने का न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर अलग है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर अलग है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर डिफरेंट है। तो भाई ऐसे रेशनल नंबर जिनके न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर डिफरेंट होते हैं लेकिन उनकी वैल्यू सेम होती है, उनकी सिंप्लीफाइड फॉर्म सेम होती है, उनका पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन भी सेम होता है। देख लो, half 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 half, all right, उनको कहते हैं इक्विवेलेंट rational numbers. पढ़ के देखते हैं, the rational numbers that have different numerators and denominators but are equal to the same value are called equivalent rational number, are called equivalent rational number. बात समझ में आ गई? हाँ सर बात समझ में तो आ गई बेटा। अब बात यह है इक्विवेलेंट rational numbers find कैसे किए जाते हैं भाई? By multiplication, by multiplication.
and by division. कितने फाइंड कर सकते हैं? इनफाइनाइट। कितने फाइंड कर सकते हैं? इनफाइनाइट। कोई नंबर है जैसे कि 1/2 है, इसके न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की आप सेम नंबर से मल्टीप्लाई करो। सपोज आपने 2 से किया तो आ गया 2/4, 2 से 3 से करो क्या आएगा 3/6। मल्टीप्लाई करके न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की मल्टीप्लाई 4 से करो क्या आएगा 4/8। न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की मल्टीप्लाई 8 से करो क्या आएगा 8/16। भाई इनफाइनाइट बार इनफाइनाइट नंबर से आप मल्टीप्लाई कर सकते हो। ध्यान रखना, जिस नंबर से मल्टीप्लाई न्यूमरेटर की कर रहे हो उस नंबर से ही मल्टीप्लाई डिनोमिनेटर की होनी चाहिए। जिस नंबर से मल्टीप्लाई आप न्यूमरेटर की कर रहे हो उस नंबर से ही मल्टीप्लाई डिनोमिनेटर की होनी चाहिए। क्लियर है बिल्कुल? हाँ सर समझ में आ गया। तो हम इक्विवेलेंट rational numbers फाइंड कर सकते हैं infinite by multiply numerator and denominator by same number और by divide numerator and denominator by same number. Understood? आ गया समझ? हाँ सर। कैसे फाइंड करेंगे? बाय मल्टीप्लिकेशन बाय डिवीजन। और ये होते हैं इनफाइनाइट इन नंबर। किसी भी एक रेशनल नंबर के हम infinite equivalent rational numbers find कर सकते हैं। सुपर इंपॉर्टेंट ये कॉन्सेप्ट है बच्चों, सुपर इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, क्योंकि सुपर इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट इसलिए है, बहुत सारे आगे आने वाले कॉन्सेप्ट्स हैं, बहुत सारे आगे आने वाले कॉन्सेप्ट्स हैं जहां पर ये यूज होगा भाई। नोट कर लीजिएगा इसको जल्दी से प्यारे बच्चों। अगर आपको कोई कॉन्सेप्ट याद है जिसमें इक्विवेलेंट rational numbers यूज हो रहे हैं, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Note it down quickly. Okay students, तो बढ़ते हैं आगे, देखते हैं next slide. Select the option which has rational number that can be written in its standard form with numerator 6। मतलब कुछ रेशनल नंबर हैं, इन रेशनल नंबर में से कोई एक रेशनल नंबर ऐसा पकड़िए, चूज करिए जिसको हम लिख सकते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म में विद न्यूमरेटर 6। स्टैंडर्ड फॉर्म में जब लिखेंगे तो न्यूमरेटर में 6 आएगा। तो कुछ नहीं करना आपको, आपको क्या करना है, आपको इन सारे rational numbers को, इन सारे rational numbers को रिड्यूस कर देना है सिंपलेस्ट फॉर्म में। जब सबके सब सिंपलेस्ट फॉर्म में हो जाएंगे तो सिंपलेस्ट फॉर्म को चेक करना किसका न्यूमरेटर 6 है, वही आपका आंसर। तो देखिए भाई 6/24 माइनस 6/24, 6 की 6 से डिवाइड हुई -1, 24 की 6 से डिवाइड हुई 4, 72/12, 72 और 12 दोनों की 12 से डिवाइड हुई। क्या कर रहा हूं मैं, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर से डिवाइड कर रहा हूं। तो 12 देखिए 72/12 है, 12 की 12 से डिवाइड हुई 1, 12 की 72 की 12 से डिवाइड हुई 6, 16 और 64 दोनों को 16 से डिवाइड करिए। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर 16 और 64 का 16 है, तो 16 1 ज़ा 16, 16 4 ज़ा 64, 32 अपॉन 8, 32 और 8 दोनों को 8 से डिवाइड करिए, 8 1 ज़ा 8, 8 4 ज़ा 32 माइनस का। तो भाई देखते हैं न्यूमरेटर 6 है क्या? नहीं। न्यूमरेटर 6 हाँ जी है। न्यूमरेटर 6 नहीं है, न्यूमरेटर 6 नहीं है। तो भाई ये रहा आपका आंसर, ये रहा आपका आंसर। समझ में आया क्या? हाँ सर समझ में आ गया। आसान सा क्वेश्चन था, based on equivalent rational number. Note कर लीजिएगा जल्दी से प्यारे बच्चों। हो गया नोट? हाँ जी सर हो गया। ठीक है बेटा, बढ़ते हैं आगे, फिर देखते हैं next question. Which of the following pair represent the same rational number? कौन सा पेयर सेम रेशनल नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है? सेम रेशनल नंबर को वो रेशनल नंबर रिप्रेजेंट करते हैं जो इक्विवेलेंट होते हैं। तो चेक करेंगे ये दोनों इक्विवेलेंट है या नहीं, ये दोनों इक्विवेलेंट है या नहीं, करेक्ट। अगर ये दोनों इक्विवेलेंट हैं तो ये पेयर कर रहा है रिप्रेजेंट सेम नंबर को, और ये दोनों इक्विवेलेंट है तो ये कर रहा है, और दोनों है तो दोनों कर रहे हैं। चलिए देखते हैं भाई। First part -7 upon 21 and 3 upon 9, -7 upon 21 and 3 upon 9। ध्यान से देखिएगा, -7 अपॉन 21, इसको करेंगे भाई सिंप्लीफाइड फॉर्म में, इसको करेंगे सिंप्लीफाइड फॉर्म में। तो 7 और 21 दोनों 7 से डिवाइड हो जाएंगे, 7b और 21b, correct. -7 divide by 7 -1, 21 divide by 7 3, ये आ रहा है -1/3। अब देखते हैं 3/9, दोनों 3 से डिवाइड हो जाएंगे, ये आएगा 1/3। ऑल राइट, 1/3 और इधर आया -1/3। तो ध्यान से हमने देखा, क्या देखा बॉस, दोनों की सिंप्लीफाइड फॉर्म सेम नहीं आई है, करेक्ट। हम लिखेंगे यहां पर since simplified form is not same, simplified form is not same, therefore this pair does not represent same rational number, does not represent same rational number. All right, देखिए एक तरीका और भी है, वो क्या है वो भी देख लो बेटा। 3 और 9 और एक है 7, 3 और 9, 7 और 21, 3 और 9, 7 और 21। भाई 3 और 9, 7 और 21, इनमें से कोई भी एक सिंपलेस्ट फॉर्म में ले आइए आप, कोई भी एक। तो मैं 3 और 9 को लेकर आ रहा हूँ सिंपलेस्ट फॉर्म में 1/3, और ये 7 बाई माइनस का भी था, ठीक है। अगर मैं इससे ये बनाना चाहूँ तो ये बनेगा या नहीं बनेगा? देखो 3 की मल्टीप्लाई 7 से करेंगे तो 21 आ जाएगा, 1 की भी 7 से करनी पड़ेगी तो आंसर आएगा 7, ना कि -7। ऐसे भी आप चेक कर सकते हो, अगर क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में आएगा तो आप इजीली चेक कर सकते हो इस तरह से और आप बता सकते हो कि है या नहीं है। लेकिन अगर सॉल्व करने के लिए आएगा तो भाई आपको प्रॉपर सॉल्व करना पड़ेगा, आपको फाइंड करना पड़ेगा सिंपलेस्ट फॉर्म। ऑल राइट, आया समझ में? हाँ सर समझ में आ गया। तो ये पहला पेयर सेम रेशनल नंबर को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है, नोट कर लीजिएगा जल्दी से बच्चों। ओके हो गया। चलिए सेकंड देखते हैं। -16/20 and 20 upon -25। -16/20 को रिड्यूस करिए सिंपलेस्ट फॉर्म में और 20 अपॉन -25 को भी रिड्यूस करिए सिंपलेस्ट फॉर्म में। आ रहा है समझ में? हाँ सर समझ में आ रहा है। 16 और 20 दोनों 4 से डिवाइड हो जाएंगे, दोनों 4 से डिवाइड हो जाएंगे। देखिए शॉर्ट में कर सकते हैं, 4 4 16 minus as it is 4 5 20, दोनों 5 से डिवाइड हो जाएंगे, दोनों 5 से डिवाइड हो जाएंगे, 20 भी और 25 भी। लेकिन ध्यान से देखिए यह है माइनस नीचे, तो एक काम करते हैं, सिंप्लीफाइड फॉर्म तो आप जानते हैं डेनोमिनेटर पॉजिटिव होना चाहिए, तो या तो इसको आप ऊपर ले जाइए, मैंने आपको बताया था अभी कैसे, या फिर आप डायरेक्ट इसकी -5 से डिवाइड करिए, डायरेक्ट इसकी -5 से डिवाइड करिए, डिवाइड बाय -5।
Divide by -5, correct. 20 की डिवाइड -5 से हुई -4, 25 की डिवाइड -5 से हुई 5। सिंपलेस्ट फॉर्म इसकी भी -4/5, इसकी भी -4/5, ठीक है। तो ये दोनों क्या हुए भाई, ये दोनों इक्विवेलेंट रेशनल नंबर हुए, ये दोनों सेम नंबर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। इसके बाद आप वही बात लिखेंगे, since simplest form is same, therefore they represent, they, आप यहां दे लिख दो, this pair लिख दो, या ये दोनों उठा करके लिख दो, they represent same rational number. आ गई बात समझ? हाँ सर बात समझ में आ गई है। ऑल राइट, क्लियर है बिल्कुल? हाँ जी सर बिल्कुल क्लियर है। तो इनमें से कौन सा पेयर कर रहा है भाई? Second pair. Final answer आएगा भाई आपका second pair represent same rational number. आ गया समझ? हाँ सर समझ में आ गया। बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। नोट कर लो इसको जल्दी से बच्चों, जल्दी से कर लो इसको नोट। ओके स्टूडेंट्स, तो बढ़ते हैं आगे, देखते हैं next slide. Give four rational number equivalent to, भाई -2/7 के इक्विवेलेंट 4 रेशनल नंबर आपको देने हैं। आप 4 भी दे सकते हो, आप 40 भी दे सकते हो, आप 100 भी दे सकते हो, इनफाइनाइट आप इक्विवेलेंट रेशनल नंबर निकाल सकते हो क्योंकि आपको पता है मेथड। तो देखिए भाई कैसे करेंगे। 4 equivalent rational numbers are, 4 equivalent rational numbers are -2/7 है ना, एक बार 2 से मल्टीप्लाई कर दो दोनों की, आपने 2 से की, एक बार 5 से कर दो, भाई किसी भी नंबर से करो लेकिन न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की सेम नंबर से होनी चाहिए। -3 से कर दो दोनों की, 1 2 3 मिल गए, 10 से कर दो, किसी भी नंबर से करो लेकिन न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की सेम नंबर से होगी। तो भाई ये आ गए 4 equivalent rational numbers, -4/14, -10/14, Upon 35, 6 upon 21, minus 20 upon 70। आया समझ में? Minus 4 upon 14, minus 10 upon 35, 7 3 2 6, plus 6 upon, plus 6 upon, ये क्या आएगा, ये देखिए माइनस, करेक्ट, और ये माइनस 20 अपॉन 70। भाई है तो ये भी इक्विवेलेंट ही। आई बात समझ? हमने यहाँ माइनस से किया, हमने सबसे प्लस से किया था तो डेनोमिनेटर पॉजिटिव था, यहाँ पर हमने माइनस से किया तो minus minus numerator positive denominator negative, that's it. भाई इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, माइनस यहाँ हो या यहाँ हो, वैल्यू सबकी सेम है क्योंकि ये सब इक्विवेलेंट rational numbers हैं। इन सबकी सिंप्लीफाइड फॉर्म क्या होगी, इन सबको अगर आप सिंप्लीफाइड फॉर्म में करोगे सबका आंसर ये आएगा। ऑल राइट, ये आ गया आपका आंसर, नोट कर लीजिएगा जल्दी से बच्चों। ऑल राइट स्टूडेंट्स, क्लियर है बिल्कुल? हाँ सर क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट पार्ट। तो ये नेक्स्ट पार्ट में ये हो जाएगा चेंज, इधर से चेंज होगा, इधर से चेंज होगा, और ये पूरा हो जाएगा चेंज। ठीक है सर। भाई आंसर डिफरेंट आ सकते हैं, आपका आंसर पूरी क्लास से डिफरेंट आ सकता है क्योंकि infinite answers are possible, infinite set are possible. 5 upon minus 3, correct. तो 5 upon minus 3, 5 upon minus 3, 5 upon minus 3, 5 upon minus 3। सही है सर? हाँ सर समझ में आ रहा है, देख लीजिएगा। 5 अपॉन माइनस 3 दोनों की 2 से मल्टीप्लाई कर दो, दोनों की माइनस 5 से मल्टीप्लाई कर दो, जो इंटीजर मन में आए उससे मल्टीप्लाई कर दो, माइनस 2 से मल्टीप्लाई कर दो, जो भी मन में आए उससे मल्टीप्लाई कर दो भाई, 4 से मल्टीप्लाई कर दो, करेक्ट। क्या आएगा भाई आंसर? देखिए 5 2 ज़ा 10, 3 2 ज़ा 6, माइनस 3 था तो माइनस 6, 5 5 ज़ा 25 माइनस, और इधर 5 3 ज़ा 15 प्लस का, 5 2 ज़ा 10 माइनस 3 2 ज़ा 6 प्लस का, 5 4 ज़ा 20, 4 3 ज़ा 12 माइनस का। बात समझ में आ गई क्या? हाँ सर समझ में आ गई। देखिए हमने पॉजिटिव से किया, यहाँ पॉजिटिव से किया तो इन दोनों का डेनोमिनेटर नेगेटिव, यहाँ नेगेटिव से किया, इन दोनों को डेनोमिनेटर पॉजिटिव, क्योंकि डेनोमिनेटर पहले से ही क्वेश्चन में था, सॉरी नेगेटिव पहले ही क्वेश्चन के डेनोमिनेटर में था। बात समझ में आई? चलिए ये तो अलग बात हो गई, लेकिन कहने का मतलब यह है आप किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई कर सकते हो, बस शर्त एक ही है, जिस नंबर से आप न्यूमरेटर की मल्टीप्लाई करें उस नंबर से आपको डेनोमिनेटर की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। That's it, आपको मिल जाएगा नया equivalent rational number. All right, आ गया समझ? नोट कर लीजिएगा इसको जल्दी से बच्चों। ओके स्टूडेंट्स, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं next concept, rational number on number line. Number line पर रेशनल नंबर कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। भाई कोई सा भी रेशनल नंबर हो, ये स्टेप्स अगर आपके समझ में आ गए तो आप आराम से नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, चाहे वो पॉजिटिव नंबर हो चाहे वो नेगेटिव नंबर हो। क्लियर है? तो अभी बात चल रही है पॉजिटिव की, मैं अभी आपको पहले पॉजिटिव समझाऊंगा, उसके बाद बस एक लाइन बताऊंगा, सारे नेगेटिव भी ऑटोमेटिक समझ में आ जाएंगे। तो देखिए स्टेप 1 किस तरह से करेंगे हम नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट। स्टेप 1 देखिए, identify the section of the number line in which p upon q lie. Identify the section, किस सेक्शन के बीच में जो भी कोई नंबर है, जो भी कोई रेशनल नंबर दिया हुआ है, पहले आपको आइडेंटिफाई करना है किस सेक्शन के बीच में वो लाई कर रहा है। पहले आपको आइडेंटिफाई करना है किस सेक्शन के बीच में वो लाई कर रहा है। कैसे करेंगे आइडेंटिफाई, ध्यान से देखिए। बात चल रही है पॉजिटिव की। अगर numerator, if numerator less than denominator, अगर न्यूमरेटर छोटा है डिनोमिनेटर के, तो भाई सेक्शन क्या होगा, किस सेक्शन के बीच में लाई करेगा, 0 एंड 1 के। बात चल रही है पॉजिटिव वाले रेशनल नंबर की। अगर न्यूमरेटर छोटा होगा डिनोमिनेटर के तो लाई करेगा 0 और 1 के बीच में, अगर पॉजिटिव है तो, और अगर नेगेटिव है तो 0 और -1 के। बात समझ में आई? पॉजिटिव समझिए, पॉजिटिव समझिए, नेगेटिव अपने आप समझ में आ जाएगा। जैसे कि 2/5 है तो 2 लेस देन डिनोमिनेटर, तो ये लाई करेगा 0 और 1 के बीच में। अगर ये -2/5 होता तो भाई 0 और -1 के बीच में लाई करता। That's it. Positive है तो 0 के राइट साइड, नेगेटिव है तो 0 के लेफ्ट साइड। बात समझ में आ गई? हाँ सर, बात समझ में आ गई। तो पहला स्टेप हुआ आइडेंटिफाई the section. पहला स्टेप हुआ आइडेंटिफाई the section. हमने सेक्शन आइडेंटिफाई किया इसको देख करके, 2 छोटा है 5 से, तो सेक्शन आइडेंटिफाई हो गया बच्चों, 0 और 1 के बीच में ये लाई करेगा। इधर है नेगेटिव इनफाइनाइट और इधर है पॉजिटिव इनफाइनाइट। समझ में आ गया है, 0 और 1 के बीच में ये लाई करेगा। क्लियर है बिल्कुल? हाँ सर, बात समझ में आ गई बिल्कुल, बहुत बढ़िया भाई।
अब आपको देखना ये है step 2, divide the section. जो सेक्शन आपने आइडेंटिफाई किया, डिवाइड the section, जो सेक्शन आपने आइडेंटिफाई किया, divide the section into Q parts. Q मतलब डेनोमिनेटर में जो लिखा है, डेनोमिनेटर में लिखा है 5, divide this into 5 equal parts. ठीक है सर, 5 पार्ट में डिवाइड करेंगे, क्या हो गया 1 2 3 4 और 5। देख लो 1 2 3 4 5, करेक्ट। अब देखिए 0 से लेके यहां तक एक part out of 5 part, 0 से लेके यहां तक 2 part out of 5 part, 0 से लेके यहां तक 3 parts out of 5 part, 0 से लेके यहां तक 4 part out of 5 part, 0 से लेके यहां तक 5 पार्ट आउट ऑफ 5 पार्ट, मतलब 1। बात समझ में आ गई? हाँ सर। क्या फाइंड करना था? 2/5। Mark the pth division, mark the pth division, mark the pth division. Pth division कौन सा है सर? पीएथ डिवीजन कौन सी है? पीएथ डिवीजन पी, न्यूमरेटर वाली 2। ये हो गई भाई मार्क। ऑल राइट, ये हो गया भाई आपका आंसर। क्लियर, हाईलाइट कर दिया इसको, 2/5। अंडरस्टूड? इस तरह से हो जाएगा। सर अगर न्यूमरेटर बड़ा हुआ डिनोमिनेटर के तो बेटा सब समझ में आएगा, सब समझ में आएगा। तो केस पहला समझ में आया, न्यूमरेटर अगर छोटा है डिनोमिनेटर के तो कैसे करेंगे? सेक्शन आइडेंटिफाई करना है, that's it, फिर तो आराम से हो ही जाएगा। लेकिन अगर न्यूमरेटर बड़ा हुआ डिनोमिनेटर के, बेटा अगर न्यूमरेटर बड़ा होगा डिनोमिनेटर के तो वो क्या कहलाएगा? न्यूमरेटर अगर बड़ा होगा डिनोमिनेटर के तो वो फ्रैक्शन कहलाएगा क्या? अभी आप फ्रैक्शन ही मानो क्योंकि हम पॉजिटिव के लिए पढ़ रहे हैं, तो वो कहलाएगा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन की वैल्यू 1 से ज्यादा होती है। बात समझ में आ रही है? तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, उस मिक्स फ्रैक्शन को, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते ही हमें पहला स्टेप मिल जाएगा, सेक्शन हमें मिल जाएगा। उसके बाद का काम बिल्कुल ऐसे ही होगा। अभी समझाते हैं कैसे, देखिए पहले आप ये देख लीजिएगा, न्यूमरेटर छोटा है डिनोमिनेटर के तो वैल्यू 0 और 1 के बीच, वैल्यू 0 और 1 के बीच, और न्यूमरेटर बड़ा है अगर डिनोमिनेटर के तो वैल्यू 1 के राइट साइड कहीं भी आ सकती है। क्लियर आ गया समझ? तो बेटा आप इसको नोट करिए पहले जल्दी से।
इसको नोट करिएगा, उसके बाद हम बढ़ते हैं आगे, सारे केसेस आपके सामने मैं रख दूंगा भाई। हो गया? हाँ सर हो गया। चलिए ये आपको मैंने एक्सप्लेन कर ही दी है। देखिए सारे केस मैं आपके सामने रख दूंगा। पहले मैं आपको ये 7/4 समझाता हूँ, सेकंड पार्ट। 7/4, यहाँ पर न्यूमरेटर बड़ा है डिनोमिनेटर के, तो आप क्या करेंगे बच्चों, 7/4 है ना, इसको पहले आप मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। 4 1 ज़ा 4, 3 रिमाइंडर। सबको बहुत अच्छे से आता है मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना, इम्प्रॉपर से मिक्स्ड, मिक्स से इम्प्रॉपर। ऑल राइट, अब देखिए इसका मतलब क्या हुआ, 1 होल 3/4, इसका मतलब हुआ 1 3/4, मतलब 1 में कुछ ज़्यादा, 1 में कुछ कुछ, मैं कह रहा हूँ कुछ ज़्यादा, कुछ कुछ कुछ, क्यों? क्योंकि मिक्स फ्रैक्शन होता है होल नंबर और प्रॉपर फ्रैक्शन का कॉम्बिनेशन। प्रॉपर फ्रैक्शन की वैल्यू होती है 0 और 1 के बीच में, प्रॉपर फ्रैक्शन की वैल्यू होती है 0 और 1 के बीच में, ठीक? हाँ सर। तो ये वैल्यू कितनी होगी, 1 से कम होगी। 1 में अगर 1 से कम वैल्यू जाएगी तो आंसर 2 तक नहीं पहुंचेगा। 1 में अगर 1 से कम चीज आप ऐड करोगे तो आंसर 2 तक नहीं पहुंचेगा, मतलब 7/4 की जो वैल्यू होगी 1 और 2 के बीच में होगी। हो गया आइडेंटिफाई। कहने का मतलब ये है मिक्स फ्रैक्शन में करिएगा, कोई सा भी फ्रैक्शन हो, मतलब कोई सा भी इंप्रॉपर फ्रैक्शन हो, मिक्स फ्रैक्शन में करिएगा। और देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ लिखा है जो नंबर यहाँ लिखा है वो और एक उसका अगला नंबर, एक उसका अगला नंबर, उन दो के बीच में आएगा, करेक्ट। तो यहाँ लिखा है 1, तो ये 1 और 2 के बीच में आएगा भाई। तो आइडेंटिफाई the section, 1 और 2 के बीच में, ये 1 और ये 2, 1 और 2 के बीच में आएगा बॉस। बात समझ में आई? पहला स्टेप क्लियर हुआ। अब देखिए भाई इसका काम खत्म हुआ। अब देखिए ये प्रॉपर फ्रैक्शन 3/4, अब बिल्कुल वैसे ही काम होगा जैसे पहले हो रहा था, क्योंकि पहले प्रॉपर फ्रैक्शन हमने किया था और ये भी प्रॉपर फ्रैक्शन है 3/4, बस सेक्शन चेंज हो गया 3/4। अब आपको देखना ये है डिनोमिनेटर में 4 है, तो इस सेक्शन को, कौन से वाले सेक्शन को, इस वाले सेक्शन को, इस सेक्शन को क्या करेंगे, 4 इक्वल पार्ट में डिवाइड करेंगे, 4 इक्वल पार्ट में, क्योंकि डिनोमिनेटर में 4 है। ये हो गया 4 इक्वल पार्ट में डिवाइड। ध्यान से देखिए, ये हो गया 4 इक्वल पार्ट में डिवाइड। कैसे सर? देखिए कैसे हुआ, 1 2 3 4, करेक्ट। तो ये कौन सा होगा, 1 होल, इस वाले डिवीजन का नाम है, इस वाले पार्टीशन, इस वाली मार्क का नाम है 1 whole 1/4। 1 whole तो चलेगा ही क्योंकि 1 के राइट साइड हम जा रहे हैं। 1 whole 2/4, 1 whole 3/4। All right, 1 whole 3/4 मतलब 7/4, तो ये हो गया 7/4। आ गया समझ? प्लस इनफाइनाइट राइट साइड और माइनस इनफाइनाइट लेफ्ट साइड। बात समझ में आ गई? Up to plus infinite, up to minus infinite. बात समझ में आ गई? हाँ सर बात समझ में आ गई। कितने आसानी से हमने कर लिया। चलिए वो देखते हैं। अगर ये माइनस का होता तो सेम काम होता, लेकिन वो जीरो के लेफ्ट साइड होता। आई बात समझ में आ गया? हाँ सर समझ में आ गया। मतलब यहाँ पर जीरो आता, यहाँ पर -1, यहाँ पर -2, -1 -2, इस तरह से हम काम करते हैं अगर ये माइनस में होता तो। चलिए -5/6 देखिए, माइनस को, ये माइनस है ना, तो माइनस को इग्नोर करिए और देखिए numerator denominator, 5 is less than denominator, 5 is less than 6, मतलब 0 और 1 के बीच में ये आएगा, लेकिन माइनस का है तो 0 और -1 के बीच में आएगा। समझ में आ रही है? माइनस है तो 0 और -1 के बीच में आएगा सर, तो ये 0 और ये -1, ठीक है, 0 और -1 के बीच में आएगा बच्चों। ये रहा सेक्शन, सेक्शन कर लिया हमने आइडेंटिफाई। डिनोमिनेटर में है 6, तो टोटल पार्ट्स हो जाएंगे भाई 6, 1 2 3 4 5 6, करेक्ट। अब जीरो से लेफ्ट साइड चलेंगे, you know very well about ordering. Zero के राइट साइड पॉजिटिव, जीरो के लेफ्ट साइड नेगेटिव। जीरो के आप लेफ्ट साइड आपको चलना है, ये हो जाएगा -1/6, इधर जाएंगे तो -2/6, इधर जाएंगे तो -3/6, देखिए वेरीफाई हो जाएगा अभी, -4/6 और ये -5/6, फिर ये -6/6, -6/6, -1 हो गया वेरीफाई। कहाँ है -5/6? ये रहा भाई -5/6। All right, -5/6, clear है? हाँ सर समझ में आ गया। तो बेटा कोई सा भी नंबर हो, कोई सा भी रेशनल नंबर हो, चाहे पॉजिटिव चाहे नेगेटिव, चाहे प्रॉपर में हो चाहे इम्प्रॉपर में हो, हम हर नंबर को रिप्रेजेंट कर सकते हैं नंबर लाइन पर। राइट साइड जाएंगे up to positive infinite, left side जाएंगे अप टू नेगेटिव इनफाइनाइट। आ गया समझ? हाँ सर बहुत बढ़िया समझ में आ गया। नोट कर लीजिएगा इसको जल्दी से प्यारे बच्चों। हो गया नोट? हाँ जी सर हो गया, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया।
Draw number line and represent the rational number on it, 3/4 and -5/8। देखिए पहला वाला देखिए, 3/4, numerator less than denominator, तो सेक्शन आइडेंटिफाई हो गया है। कैसे हुआ सर? ऐसे हुआ, न्यूमरेटर लेस देन डिनोमिनेटर, तो 0 और 1 के बीच में ये आएगा, 0 और 1 के बीच में आएगा। डिनोमिनेटर में है 4, तो क्या करेंगे आप, 4 पार्ट्स, टोटल पार्ट्स 4, इन पार्ट का नेम दो, 1 part out of 4 part, 2 part out of 4 part, 3 part out of 4 part, 1 part, 2 part, 3 part, and 4 part out of 4 मतलब 1। कहाँ है 3/4? ये रहा भाई 3/4, ये आ गया भाई, ये हो गया भाई रिप्रेजेंट। ऑल राइट, हाँ सर समझ में आ गया। ओके स्टूडेंट्स क्लियर है बिल्कुल? हाँ सर क्लियर है, बहुत बढ़िया आपने समझाया, नोट कर लीजिएगा इसको जल्दी से। सेकंड पार्ट, चलिए पहले ये करिए फिर देखते हैं सेकंड पार्ट को। देखते हैं सेकंड पार्ट बच्चों, I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। सेकंड पार्ट को भी देख लेते हैं। माइनस का है भाई इस बार, कोई बात नहीं, माइनस को इग्नोर करो। 5/8, 5 लेस देन 8 मतलब 0 और 1 के बीच में आएगा, 0 और 1 के बीच में, 0 और 1 के बीच में आएगा, लेकिन माइनस का है, लेकिन माइनस का है तो 0 और -1 के बीच में आएगा। तो क्या हो गया भाई, माइनस का है तो क्या हुआ, यहां 0 यहां -1, आ रहा है समझ? हाँ सर, यहां कहीं आएगा, ठीक है। डिनोमिनेटर में 8, टोटल 8 पार्ट में करो इसको डिवाइड, 1 2 3 4, 1 2 3 4 5 6 7 8, ये वाला पार्ट -1/8, ये -2/8, क्योंकि 0 से लेफ्ट साइड हम जा रहे हैं अभी, -3/8, -4/8, -5/8, -6/8, -7/8, -8/8 का मतलब -1। कहाँ है -5/8? ये रहा -5/8, ये हो गया भाई रिप्रेजेंट नंबर लाइन पर। ऐसे जाएंगे अप टू प्लस इनफाइनाइट, ऐसे जाएंगे अप टू माइनस इनफाइनाइट। आ रहा है समझ में? हाँ सर बहुत बढ़िया समझ में आ रहा है। तो नंबर लाइन का कॉन्सेप्ट अगर क्लियर हो गया है तो मुझे एक दे दीजिएगा थम्स अप, मतलब लाइक, जल्दी से बच्चों नोट कर लीजिएगा क्विकली बेटा।
हो गया नोट? हाँ सर, ड्रॉ हो गया, नोट नहीं हुआ इस बार, ड्रॉ किया है बस। बहुत बढ़िया बेटा। चलिए, rational number between two rational numbers है अपना टॉपिक। ये वाला टॉपिक कौन सा पढ़ रहा है अभी? Rational number between two rational number. ध्यान से समझिए, कोई दो रेशनल नंबर है, जैसे कि एक नंबर ये है, नंबर लाइन है ये, और एक नंबर ये है, कोई भी दो रेशनल नंबर है, करेक्ट। तो इन दो रेशनल नंबर के बीच में ये क्या कर दिया सर, इनफाइनाइट rational numbers हम फाइंड कर सकते हैं। दो रेशनल नंबर के बीच में भी इनफाइनाइट रेशनल नंबर फाइंड कर सकते हैं, किसी नंबर के इनफाइनाइट rational numbers भी हम फाइंड कर सकते हैं। अंडरस्टूड? तो दो रेशनल नंबर के बीच में अनलिमिटेड rational numbers होते हैं। अब क्वेश्चन कैसा आएगा? क्वेश्चन इस तरह से आएगा, आपको कोई दो रेशनल नंबर मिल जाएंगे और वो कहेंगे find 5 rational number between this and this, find 2 rational number between this and this, find 10 rational number between this and this. इस तरह के क्वेश्चंस सामने आते हैं। ओके सर, तो दो मेथड है हमारे पास, मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था टॉपिक्स टू बी कवर में, मेथड 1 और मेथड 2। मेथड 1 का नाम है, क्या नाम है sir? By equivalent rational number. Equivalent rational number की हेल्प से हम फाइंड करेंगे। देखिए कैसे, using the concept of equivalent rational numbers. दो रेशनल नंबर हमारे पास हैं 1/2, 1/2 एंड 1/5। 1/5 एंड 1/2 दो रेशनल नंबर है, इन दोनों के बीच में मुझे फाइंड करना है। तो स्टेप 1 है मेक the denominators equal, मतलब इन दोनों को इक्विवेलेंट रेशनल नंबर में कन्वर्ट करें, मतलब इन दोनों के इक्विवेलेंट रेशनल नंबर फाइंड करें with same denominator. Make the denominator equal का मतलब यही है, आपको इन दोनों के इक्विवेलेंट रेशनल नंबर फाइंड करने हैं, वैल्यू तो चेंज होगी नहीं, कोई फर्क ही नहीं पड़ता। तो इन दोनों के इक्विवेलेंट रेशनल नंबर फाइंड करने हैं जिनका डिनोमिनेटर सेम हो। तो अब देखिए कैसे करेंगे फाइंड। उसके लिए बेस्ट मेथड, बेस्ट तरीका है एलसीएम। क्या? एलसीएम। ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, एलसीएम। तो डिनोमिनेटर का लीजिए आप एलसीएम, डिनोमिनेटर्स का लीजिए LCM, LCM of 5 and 2। LCM लिया हमने 5 का और 2 का, 5 का और 2 का एलसीएम आया सर 10, 5 का और 2 का एलसीएम आया सर 10। बात समझ में आ गई? हाँ सर बात समझ में आ गई। 5 का और 2 का एलसीएम 10। अब इन दोनों रेशनल नंबर को, एक है 1/5 और एक है 1/2, इन दोनों रेशनल नंबर को इक्विवेलेंट रेशनल नंबर में कन्वर्ट करो जिसका डिनोमिनेटर 10 हो। कर देंगे? बिल्कुल सर। 5 मल्टीप्लाई बाई 2 आया 10, तो 1 की भी 2 से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। क्या किया हमने? इक्विवेलेंट रेशनल नंबर फाइंड किए। 2 मल्टीप्लाई बाई 5 10, तो 1 की भी 5 से करनी पड़ेगी, आया 5। तो तो भैया 1/5, 1/5 बन गया, 1/5 क्या बन गया सर, ध्यान से देखिए, 1/5 बन गया, 1/5 बन गया 2/10 एंड 1/2 बन गया 5/10। ध्यान से देखिएगा ये क्लियर। ये क्या है, ये 1/5 है। ये क्या है, ये 1 अपॉन, ये क्या है, ये 1/2 है। अगर आप 2/10 और 5/10 के बीच में दो रेशनल नंबर निकाल लेते हैं, इसका मतलब आपने 1/5 और 1/2 के बीच में निकाल लिया। आप आराम से निकाल देंगे। 2/10 और 5/10 के बीच में क्या आएगा, 2/10 और 5/10 के बीच में 3/10, 4/10, इजीली आप निकाल सकते हैं इस तरह से। आ गई बात समझ? हाँ सर। तो 2/10 क्या था, 1/5, 5/10 क्या था, 1/2। क्लियर सर? अगर हमसे 3 पूछे जाते, मतलब इन दोनों के बीच में 10 निकालो, 10 10 पूछे जाते, यहाँ तो 2 के बाद 3, 3 के बाद 4, 4 के बाद फिर 5 आ गया। ये तो गिवन ही था, ये भी गिवन ही था। हम 10 कैसे निकालेंगे? अभी तो आप कह रहे हैं इनफाइनाइट निकाल सकते हैं। बेटा देखिए, दो इस पे यहाँ पे दो ही निकल रहे हैं ना, कोई बात नहीं। आप क्या करेंगे, दोनों की 10 से मल्टीप्लाई कर दो, 20/100, 50/100। तो 20/100 और 50/100 के बीच में 21/100, 22/100, 23/100, 24/100, इस तरह से आप निकाल सकते हैं। क्लियर? तो कॉन्सेप्ट लग रहा है इक्विवेलेंट rational numbers. तो मैंने आपको बहुत अच्छे से ये स्टेप्स में लिखवा दिया है, इनको आप नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन सॉल्व करेंगे फिर, और फिर जानेंगे हम एक और method. Note it down quickly. आ गया समझ में? हाँ सर समझ में आ गया। चलिए बढ़ते हैं आगे, एक क्वेश्चन कर लेते हैं। Which of the following rational number lie between 2/3 and 4/5? 2/3 और 4/5 के बीच में कौन सा लाई कर रहा है? डेनोमिनेटर 15, 15, 20, 20। दो का डेनोमिनेटर 15 है, दो का डेनोमिनेटर 20 है। तो भाई चेक करेंगे 2/3 और 4/5 के बीच में कौन सा नंबर लाई कर रहा है। कैसे करेंगे सर फाइंड? देखिए कैसे करेंगे फाइंड। 2/3 और एक है 4/5, डेनोमिनेटर 3 और 5, एलसीएम अपने को लेना है डेनोमिनेटर का, 3 का और 5 का। 3 का और 5 का हमने लिया एलसीएम, कितना आया सर? 15। 3 का और 5 का एलसीएम आया 15। बात समझ में आ गई? हाँ सर बात समझ में आ गई। 3 और 5 का एलसीएम 15। अपने को बनाना है डेनोमिनेटर 15, दोनों का डेनोमिनेटर 15।
3 की मल्टीप्लाई 5 से करेंगे तो 15, 2 की मल्टीप्लाई भी 5 से करनी पड़ेगी। 5 की मल्टीप्लाई 3 से करेंगे 15, तो 4 की मल्टीप्लाई भी 3 से करनी पड़ेगी। तो 3 5 ज़ा 15, 2 5 ज़ा 10, 5 3 ज़ा 15, 4 3 ज़ा 12। 10/15 और 10/15 और 12/15 के बीच में क्या आएगा? इन दोनों के बीच में आएगा 11/15। 11/15 है क्या? हाँ जी है। इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। ऑल राइट, एक और मेथड है, नहीं समझ में आया अगर ये वाला, मतलब कभी कभी ऐसा होता है कि निकाल के देखने पड़ जाते हैं, कभी कभी नहीं भी देखने पड़ते, तो क्या करेंगे, इसकी वैल्यू फाइंड कर लो, इसकी वैल्यू फाइंड कर लो, इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू फाइंड कर लो डिवाइड करके, और देखो इन दोनों के बीच में कौन सी वैल्यू लाई कर रही है, उस पर टिक लगा दो, है ना। बढ़िया, हाँ सर समझ में आया, नोट कर लीजिएगा इसको जल्दी से बच्चों। ऑल राइट स्टूडेंट्स, आ गया समझ? हाँ सर समझ में आ गया, ठीक है। तो देखते हैं आगे, find 5 rational number between 1/2 and 1/5। क्या करना है, 5 रेशनल नंबर निकालने हैं, ठीक है। 5 rational number, given rational numbers are, given rational numbers are 1/4 and 1/2। LCM 1/4 और 1/2 का LCM, 4 और 2 का LCM, denominator का LCM 4 आया है, तो 1/4 के डिनोमिनेटर में पहले से ही 4 है, कोई चेंज नहीं आएगा, कोई चेंज नहीं आएगा। फिर भी आप ऐसे लिख सकते हो, 1/2 डिनोमिनेटर में लाना है 4, 2 की मल्टीप्लाई 2 से करोगे तो 4 आएगा, न्यूमरेटर की भी 2 से करनी पड़ेगी, 2/4। 1/4 1/4 ही है, 1/2 2/4 हो गया, 1/4 और 2/4 के बीच में आएगा, 1/4 और 2/4 के बीच में कुछ भी नहीं आ रहा फिलहाल तो। इसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो 1/4 के बाद सीधा 2/4 आ रहा है, निकालना है 5। अब क्या करें सर, फंस गए हम तो। बेटा कोई बात नहीं, ऐसे सिचुएशन आपको मिलेंगी, कोई बात नहीं, आप दोनों की 10 से मल्टीप्लाई कर लो, लेकिन यहां भी 10 से ही करनी पड़ेगी क्योंकि डिनोमिनेटर सेम रखने हैं। 20/40, 10/40, 10/40 और 20/40 के बीच में 11/40, 12/40, 13/40, 14/40, 15/40, 16/40, करेक्ट, 17/40, हम निकाल सकते हैं 19/40 तक इजीली। क्लियर? 10/40 1/4 है, 20/40 1/2 है, हमें निकालना है 1/4 1/2 के बीच में, तो हम लिखेंगे 5, 5 rational number, 5 rational numbers, 5 rational numbers between 5 rational numbers between 1/4 and 1/2। 5 rational number between 1/4 and 1/2 are. निकालने 1/4 1/2 के बीच में, 1/4 10/20 है, 1/2 20/40 है, सॉरी 10/40 20/40। तो 10 का अगला 11/40, 12/40, 13/40, 15/40, 1 2 3 4 और लास्ट में 16/40। ये आ गए 5। बेटा सबके आंसर्स अलग अलग आ सकते हैं क्योंकि दो के बीच में इनफाइनाइट है। मैंने 10 से मल्टीप्लाई किया, सपोज किसी का मन कर रहा है 500 से मल्टीप्लाई करने का, तो वो यहाँ भी 500, यहाँ भी 500, यहाँ भी 500, यहाँ भी 500, उसके आंसर्स अलग आएंगे, करेक्ट। तो इनफाइनाइट rational numbers होते हैं दो रेशनल नंबर के बीच में, सबके आंसर अलग अलग आ सकते हैं। तो बेटा इस क्वेश्चन को आपको करना है, मैंने यहाँ पे 10 से किया, आप किसी और नंबर से करना और देखना आपके आंसर्स क्या आ रहे हैं। ओके, ये होमवर्क है, नोट कर लीजिएगा। सेम क्वेश्चन आपको करना है लेकिन 10 से मल्टीप्लाई नहीं करना, किसी और से करना, सही वो भी आ जाएगा। तो होमवर्क करिएगा, प्रैक्टिस भी आपकी हो जाएगी बच्चों। इसको नोट कर लीजिएगा फिलहाल। ओके स्टूडेंट्स, चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं next question. Which of the following rational number does not lie between. इन दोनों के बीच में कौन सा लाई नहीं कर रहा, ध्यान से देखना, इन दोनों के बीच में कौन सा लाई नहीं कर रहा भाई। -1/2 एंड 1/3 के बीच में कौन सा लाई नहीं कर रहा, तो देखते हैं भाई। एलसीएम शॉर्ट में देखो इसको, एलसीएम 2 और 3 का, एलसीएम 2 और 3 का कितना आएगा 6, तो -1/2 और एक है 1/3, 6 चाहिए, 2 into 3 -1 into 3 -3, 3 into 2 6, 1 into 2, 2/6 -3/6, 2/6 और ये -3/6। 2/6 के लेफ्ट साइड में क्या आएगा नंबर लाइन पर, ध्यान से देखिए, 1/6, 0/6, 1 -1/6, -2/6, ये चार आ रहे हैं। डज not lie, मैंने ऐसा क्यों किया, मैंने इसलिए किया भाई डिनोमिनेटर में मुझे 6 दिख रहा था। ऑल राइट, यहाँ पर कुछ नहीं है तो डिनोमिनेटर में यहाँ पर भी 6 आप एज्यूम कर सकते हो। यहाँ पर 0/6 मतलब 0। ऑल राइट, आया समझ। तो देखिए क्वेश्चन है कौन सा नहीं है, 1/6 है, हाँ है, 0/6 है, हाँ है, -1/6 है, -1/6 नहीं है, कोई बात नहीं, -2/6 है, हाँ है। कौन सा लाए नहीं कर रहा है इसमें, ये वाला 3/6, लाई नहीं कर रहा है, करेक्ट। आप ऐसे चेक कर सकते हो, -2/6 है, हाँ है, 1/6 है, हाँ है, 3/6 नहीं है, तो यही आपका हो गया आंसर। बात समझ में आ गई? हाँ सर बात समझ में आ गई, बहुत बढ़िया भाई, क्लियर बिल्कुल। 3/6। ऑल राइट स्टूडेंट्स, MCQs को आप और भी मेथड से कर सकते हो। 3/6 का मतलब 1/2 मतलब हाफ, ये इन दोनों के बीच में प्लस का हाफ नहीं आ रहा है, प्लस हाफ नहीं आ रहा है, तो ये आंसर। ऑल राइट, क्लियर है? हाँ सर, ऐसे भी कर सकते हो, नोट कर लीजिएगा इसको। ओके स्टूडेंट्स, तो बढ़ते हैं आगे, देखते हैं next method, taking the mean of rational number. मतलब दो रेशनल नंबर आपको निकालने हैं, आप मीन लेकर के भी निकाल सकते हैं। आ रहा है समझ में? हाँ सर, आप मीन लेकर के निकाल सकते हैं दो रेशनल नंबर के बीच का रेशनल नंबर। लेकिन अगर क्वेश्चन में पूछा जाए 5 रेशनल नंबर निकालिए या 10 रेशनल नंबर निकालिए, तो हम इस मेथड को प्रेफर नहीं करते, इस मेथड से सॉल्व नहीं करते, क्योंकि ये लेंदी मेथड है। चलिए देखते हैं कितना लेंदी है। मीन का मतलब होता है सर, मीन का मतलब होता है एवरेज। आया समझ? मीन का मतलब होता है एवरेज। बात समझ में आई? हाँ सर बात समझ में आई। मीन का मतलब एवरेज, बहुत बढ़िया। अब देखना यह है एवरेज होता क्या है। जैसे कि एक नंबर है 2 और एक नंबर है 6, अगर मैं इनका एवरेज निकालूं तो एग्जैक्टली बीच में आएगा। 2 और 6 का एवरेज 4, 2 और 6 का एवरेज 4। तो एवरेज मतलब मीन। अगर आप मीन निकालते हैं दो नंबर का तो बिल्कुल बिल्कुल बीच का नंबर मिलता है, एकदम सटीक बीच का नंबर मिलेगा। जैसे कि कोई नंबर 0 और 1 है, इनका मीन आएगा आधा। क्या फॉर्मूला है मीन का? चलिए फॉर्मूला बता देता हूं मैं आपको। फॉर्मूला है एवरेज, एवरेज का फॉर्मूला है, क्या फॉर्मूला है सर? मीन मतलब एवरेज और formula sum of all terms, जिनका भी आपको एवरेज निकालना है उन सबका सम, और देखना है कितनी टर्म्स हैं, टोटल नंबर ऑफ टर्म्स। हालांकि यहां पर तो दो ही होंगे क्योंकि दो के बीच का निकालना है, तो बस सिंपल सा है, दोनों को ऐड डिवाइड बाय 2। कैसे निकलेगा इन दोनों का मीन? इन दोनों के बीच का नंबर निकालना है तो इनका मीन निकालो। कैसे निकलेगा मीन? इन दोनों का सम, और ये कितने हैं? दो हैं। तो फॉर्मूला बहुत सिंपल है, जिन दो नंबर के बीच का नंबर निकाल रहे हो उन दोनों को ऐड करो, डिवाइड बाय 2 करो, उन दोनों को ऐड करो, डिवाइड बाय 2 करो। आ गया समझ? हाँ सर समझ में आ गया। तो 1/5 प्लस 1/2 डिवाइड बाय 2। देखते हैं भाई, upon 2 as it is, इन दोनों को ऐड कर लो, 1/5 1/2 को। स्टूडेंट्स ऐड करना मैं आपको भी सिखाऊंगा आगे, एडिशन ऑफ रेशनल नंबर, लेकिन ये सिखाना ज़रूरी था, ये सिखाना ज़रूरी था। तो I sure I guess आपसे ऐड करना आता होगा, नहीं भी आता तो कोई बात नहीं, एडिशन मैं आपको सिखा दूंगा आगे। अभी फिलहाल देखो 5 और 2 का एलसीएम 10, 10 की डिवाइड 5 से हुई 2 1 2, 10 की डिवाइड 2 से हुई 5, 5 1 5। ये हो गया भाई आपका 7/10 upon 2, 7/10 multiply by 2 20, 10 multiply by 2 20। क्या आंसर आया भाई? 7/20। तो इन दोनों के बीच का नंबर जो है वो मीन है, मीन आया है 7/20। भाई ये लेंदी है तो एक आध तो हम निकाल लेते हैं, दो भी निकाल लेते हैं, लेकिन अगर ज़्यादा हमसे पूछा जाएगा तो हम ये मेथड नहीं लगाएंगे, ये मेथड नहीं लगाएंगे। बात समझ में आ गई? इसको कर लो भैया जल्दी से नोट, I am sure आपको समझ में आ गया होगा mean method. Note it down quickly बेटा, हो गया है नोट, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। ठीक है, तो बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन है एक बार फिर से, दो रेशनल नंबर निकालने हैं आपको इन दोनों के बीच। बेटा क्या हम इसमें मीन मेथड लगा सकते हैं? हाँ लगा सकते हैं सर, आराम से मिल जाएगा, लेकिन मीन मेथड लेंदी होता है, हम मीन मेथड यूज नहीं करते जब तक लिखा हुआ ना आए। लिखा हुआ आएगा नहीं, बिल्कुल टेंशन मत लो, लेकिन आना भी चाहिए करना आपसे। ऑल राइट, तो इसको कैसे करेंगे सर? इसको आप मीन से भी कर सकते हो और इसको आप डायरेक्ट भी कर सकते हो। दो नंबर के बीच का रेशनल नंबर आपको चाहिए, कितने चाहिए? दो चाहिए भाई, दो आपको चाहिए। तो कैसे करेंगे देखिए ध्यान से, मीन से करें इस क्वेश्चन को। हाँ सर, इस क्वेश्चन को मीन से कराएं। देखिए ये 1/2 और ये -1/3, इन दोनों के एग्जैक्ट बीच का नंबर पहले आप निकालेंगे। कैसे निकालेंगे सर? मीन निकालकर। देखिए given rational numbers are -1/3 and 1/2। All right, आपको इन दोनों के बीच का नंबर निकालना है, दो निकालने हैं। पहले आप एक निकालेंगे, दो एक साथ निकाल ही नहीं सकते आप इस मेथड से, एक बार में एक ही निकलेगा। Rational number between -1/3 and 1/2 is, rational number between this and this is, इन दोनों का mean, mean of -1/3 and 1/2। कैसे निकलेगा मीन? इन दोनों को करो ऐड, डिवाइड बाय 2, इन दोनों को करो add, divide by 2, divide by 2, as it is, इन दोनों को ऐड करते हैं। 3 2 6, LCM लिया 6, 6 की डिवाइड 3 से हुई 2 आया, 2 1 2, प्लस 6 की डिवाइड 2 से हुई 3 आया, 3 1 3। ऑल राइट, आ गया समझ? हाँ सर। 6 की डिवाइड 3 से की 2 आंसर आया, 2 1 2 माइनस का, 6 की डिवाइड 3 2 से हुई 3 आया, 3 1 3 प्लस का, कितना हो गया ये -2 प्लस 3 मतलब 3 - 2 1/6, अपॉन में 2 है, ये ऊपर पहुंच जाएगा मल्टीप्लाई में, तो ये हो गया 1/12 प्लस का 1/12। तो ये बीच का नंबर आया सर 1/12। तो दोनों के बीच का तो हमने निकाल लिया है। अब आपको आपसे पूछे थे दो रेशनल नंबर, आपको एक और निकालना पड़ेगा। अब आप या तो इन दोनों के बीच का निकाल दो तो यहां मिलेगा, अगर आप इन दोनों के बीच का निकालोगे, इन दोनों के बीच का नंबर निकालोगे कोई, तो आपको यहां मिलेगा। लेकिन है तो ये इन दोनों के बीच में ही अल्टीमेटली, इन दोनों के बीच निकालोगे तो आपको यहां मिलेगा, है तो ये इन दोनों के बीच में ही अल्टीमेटली, तो हम इन दोनों के बीच का निकाल लेते हैं, 1/2 और 1/2 के बीच का। सॉरी ये 1/12 था भाई, 1/2 कैसा जाएगा, 1/2 के पहले 1/2 कैसा जाएगा, तो ये 1/12 था। अब हम रेशनल नंबर निकालेंगे भाई 1/12 एंड 1/2 के बीच का। Rational number between 1/12 and 1/2 के बीच का, 1/12 एंड 1/2 इक्वल टू इन दोनों का mean 1/12 plus 1/2 divide by 2। All right, upon 2 as it is, 12 और 2 का LCM, 12 और 2 का LCM 12, 1 plus 12 divide by 2 6, 6 1 6, ये हो गया भाई आपका 7 अपॉन, और ये 12 की 2 से मल्टीप्लाई 24, क्या आया सर 7/24, ये आ गया 7/24। क्या पूछा गया था लास्ट में, आप लिखेंगे therefore two rational number between -1/3 and 1/2 are 1/12 and 7/1/12 and 7/24। आया समझ में? हाँ सर समझ में आया। नोट कर लीजिएगा इसको जल्दी से बच्चों। ऑल राइट, तो आप लास्ट में लिख सकते हैं ऐसे, therefore rational number between 2 between -1/3 and 1/2 are एक 1/12 और एक 7/24। ऑल राइट, आ गया समझ में? हाँ सर समझ में आ गया। नोट कर लीजिएगा इसको जल्दी से बच्चों, ठीक है। क्वेश्चन हो गया कंप्लीट, बढ़ते हैं आगे। आपसे बहुत अच्छे से करना आ गया है, दो रेशनल नंबर के बीच में रेशनल नंबर कैसे फाइंड किया जाता है। ओके बच्चों, नोट it down quickly प्यारे बच्चों। ओके स्टूडेंट्स, तो बढ़ते हैं आगे। Next question, list 5 rational number between -1 and 0। देखिए -1 एंड 0 इसके बीच के आपको 5 रेशनल नंबर निकालने हैं। कितना आसान है, -1 एंड 0। -1 को आप लिखो -1/1, रेशनल नंबर की फॉर्म में लिखा, 0 को लिखो आप 0/1। अब क्या करेंगे सर? बेटा बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। 0 को लिखोगे आप 0/1, हमने रेशनल नंबर की फॉर्म में लिखा। अब यहाँ पर डेनोमिनेटर पहले से ही सेम है, ये वो वाला केस बन गया, डेनोमिनेटर सेम होने के बाद भी बीच में कुछ नहीं मिल रहा था, यस और नो। तो 0 और -1 के बीच में कुछ नहीं मिल रहा, डेनोमिनेटर सेम होने के बाद भी। तो क्या हो गया बेटा, आपको मैंने समझाया तो था, किसी बड़े नंबर से मल्टीप्लाई कर लो चारों की, इसकी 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 इसकी, अगर सेम है तो 10 से कर लो, आप और किसी नंबर से भी कर सकते हो, लेकिन करना सेम से। ये हो गया -10/10, ये हो गया 0/10। 0/10 और -10/10 के बीच में 5 रेशनल नंबर आराम से मिल जाएंगे। देखिए 5 rational number between, 5 rational numbers between -1 and 0 are 0/10 के लेफ्ट साइड में क्या होगा, -1/10, फिर -2/10, फिर -3/10, फिर -4/10, फिर -5/10। आ गए 5? हाँ सर आ गए 5, बहुत बढ़िया भाई। लास्ट में लगा दो एंड -5/10। है ना आसान सा क्वेश्चन? हाँ सर आसान सा है, यहाँ पर एलसीएम की जरूरत नहीं पड़ी, डायरेक्ट इक्विवेलेंट रेशनल नंबर निकाला। ऑल राइट, ये क्वेश्चन पहले नहीं कराया, लेकिन ये वाला कॉन्सेप्ट यूज हुआ था जब एलसीएम निकाल करके इक्विवेलेंट रेशनल नंबर में कन्वर्ट करने के बाद भी बीच में कुछ नहीं मिल रहा था, तो हमने ऐसा किया था। ऑल राइट, ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है। और भाई ये वाला कॉन्सेप्ट जो आप पढ़ रहे हैं, rational number between two rational number, जो आप ये पढ़ रहे हैं rational number between two rational number, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये नेक्स्ट क्लास में आपको मिलेगा, 8th class में भी आपको ये मिलेगा, 9th में भी आपको ये मिलेगा, तो ये सुपर इंपॉर्टेंट है भाई। आ गया समझ? हाँ सर समझ में आ गया। तो इस क्वेश्चन को नोट करो, बढ़ते हैं फिर आगे। All right students, Okay students, all right भाई, तो देखते हैं next concept, comparing rational number. दो रेशनल नंबर को कंपेयर कैसे करते हैं। देखिए भाई, बड़ा आसान है दो रेशनल नंबर को कंपेयर करना, बहुत ज़्यादा आसान है, बहुत ज़्यादा आसान है दो रेशनल नंबर को कंपेयर करना। चेक करेंगे क्या उनके लाइक डिनोमिनेटर हैं, क्या उनके लाइक डिनोमिनेटर हैं, मतलब क्या उनके डिनोमिनेटर सेम है। अगर डिनोमिनेटर सेम है, अगर डिनोमिनेटर सेम है तो बस उनके न्यूमरेटर्स आप कंपेयर कर लेंगे। जिस रेशनल नंबर का न्यूमरेटर बड़ा वो रेशनल नंबर बड़ा, जिस रेशनल नंबर का न्यूमरेटर छोटा वो रेशनल नंबर छोटा। कंपेयर का मतलब ये तो है, कंपेयर करके बताओ कि दो रेशनल नंबर इक्वल है, कोई दो रेशनल नंबर इक्वल है या कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है, मतलब ऐसे ये वाले साइन से आपको बताना है। जैसे कि आपके पास दो रेशनल नंबर है, सपोज 2/7 और एक 11/7, तो comparison of two rational number, क्या ये लाइक डिनोमिनेटर है? हाँ है, डिनोमिनेटर दोनों का सेम है। तो comparison of numerators of rational number क्या करेंगे, सिर्फ न्यूमरेटर का कंपैरिजन कर लेंगे। तो देख लीजिएगा, 2 छोटा है 11 से, तो 2/11 छोटा है 11 से, the rational number are compared. Numerator जिसका बड़ा वो रेशनल नंबर बड़ा, न्यूमरेटर इसका छोटा वो रेशनल नंबर छोटा, अगर डिनोमिनेटर लाइक है तो, अगर डिनोमिनेटर लाइक है तो। बात समझ में आई, अगर डिनोमिनेटर इक्वल है तो। ठीक है सर, चाहे वो माइनस के हो न्यूमरेटर, चाहे कुछ भी हो, अगर डिनोमिनेटर इक्वल है तो बस न्यूमरेटर कंपेयर होगा, न्यूमरेटर कंपेयर होगा, that's it. और तो भाई ये वाली लाइन समझ में आ गई, लेकिन अगर लाइक डिनोमिनेटर नहीं है तो 2/7 3/8 दो रेशनल नंबर है। बात समझ में आई, दो रेशनल नंबर है, एक 2/7 और एक 3/8। क्लियर है बिल्कुल? हाँ क्लियर है। अगर लाइक डिनोमिनेटर नहीं है, लाइक डिनोमिनेटर नहीं है, डिनोमिनेटर सेम नहीं है तो क्या करेंगे? अरे सेम नहीं है तो सेम करेंगे भाई। Conversion of rational number to like denominator, उन रेशनल नंबर को कन्वर्ट करो लाइक डिनोमिनेटर्स में, मतलब उनका इक्विवेलेंट रेशनल नंबर फाइंड करो। Find Equivalent rational numbers, equivalent rational number दोनों को करना है ये with same denominator, with same denominator. और ये मैंने आपको सिखा दिया है इक्विवेलेंट रेशनल नंबर कैसे फाइंड करते हैं सेम डिनोमिनेटर का with the help of LCM। अभी हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा था दो रेशनल नंबर के बीच का रेशनल नंबर कैसे फाइंड करेंगे, वहां पे मैंने क्या किया था, वहां पे मैंने इक्विवेलेंट रेशनल नंबर फाइंड कराए थे आपको सेम डिनोमिनेटर वाले। यस और नो? तो वही काम करेंगे। तो बस कहने का ये है, मतलब लाइक डिनोमिनेटर में है अगर तो न्यूमरेटर्स कंपेयर हो जाएंगे, जिसका न्यूमरेटर बड़ा वो बड़ा, जिसका न्यूमरेटर छोटा वो छोटा। लाइक डिनोमिनेटर में नहीं है तो लाइक में पहले कन्वर्ट करेंगे और फिर से न्यूमरेटर कंपेयर हो जाएंगे। तो बड़ा आसान है कॉन्सेप्ट, बड़ा सिंपल है। दो नंबर को, दो रेशनल नंबर को कंपेयर करना बड़ा आसान है, सिर्फ और सिर्फ न्यूमरेटर कंपेयर होंगे अगर लाइक डिनोमिनेटर्स हैं तो। लाइक डिनोमिनेटर्स नहीं है तो लाइक में कन्वर्ट करो और फिर न्यूमरेटर कंपेयर करो, मतलब न्यूमरेटर तो कंपेयर होंगे ही होंगे। ऑल राइट, है ना बढ़िया। अभी क्वेश्चन करेंगे बहुत मजेदार मजेदार, नोट कर लो इस एल्गोरिदम को, कैसे कैसे वर्क करेगा ये, नोट कर लो इस स्ट्रेटजी को, इस मेथड को कर लो जल्दी से नोट बच्चों। हो गया नोट, हो गया स्क्रीनशॉट, हाँ सर हो गया। चलिए कुछ क्वेश्चंस करते हैं कंपैरिजन पे अभी। देखिए भाई, दो नंबर है हमारे सामने, करना है कंपेयर। क्या इन दोनों के डिनोमिनेटर सेम है? क्या इन दोनों के डिनोमिनेटर सेम है क्या? नहीं सर, एक का डिनोमिनेटर 3 है, एक का 4 है, सेम नहीं है। तो बैकग्राउंड बनाते हैं क्वेश्चन का। Given rational numbers are, given rational numbers are 2/3 and 3/4। All right भाई, समझ में आ गई बात? हाँ सर बात समझ में आ गई। तो भाई 2/3 है, एक 3/4 है, डिनोमिनेटर्स सेम, डिनोमिनेटर्स अगर सेम होते तो हम न्यूमरेटर्स को कंपेयर कर लेते। डिनोमिनेटर्स सेम नहीं है तो डिनोमिनेटर्स को सेम करना पड़ेगा with the help of equivalent rational number and LCM। तो ले लेते हैं भाई एलसीएम डिनोमिनेटर्स का, 3 और 4 का एलसीएम 12। कैसे पता चला? इन दोनों में बड़ा क्या है? 4। क्या 4, क्या 3 की टेबल में 4 आता है? नहीं। 4 का डबल करो, 4 2 ज़ा 8। क्या 3 की टेबल में 8 आता है? नहीं। 4 3 ज़ा 12 आता है, तो 12 हो गया एलसीएम। इस तरह से हम शॉर्ट में कर सकते हैं भाई। मतलब क्या चाहिए डिनोमिनेटर में? 12 चाहिए। क्या बनाना है डिनोमिनेटर में? 12 बनाना है। ओके बॉस, 4 की मल्टीप्लाई 3 से की जाएगी तभी 12 बनेगा, तो 3 × 3 9।
3 की मल्टीप्लाई 4 से करेंगे तभी 12 बनेगा, तो 2 की भी 4 से करनी पड़ेगी, 8/12। आगे बात समझ, 4 3 ज़ा 12, 3 3 ज़ा 9, 3 4 ज़ा 12, 2 4 ज़ा 8। जिस नंबर की 3 से डेनोमिनेटर की अगर 3 से हुई तो न्यूमरेटर की भी 3 से होगी, डेनोमिनेटर की अगर 4 से हुई तो न्यूमरेटर की भी 4 से होगी। तो भाई 2/3 बन गया 8/12, 3/4 बन गया 9/12, 2/3 बन गया 8/12, 3/4 बन गया 9/12। 12 12 डेनोमिनेटर सेम है तो न्यूमरेटर कंपेयर कर लो भाई, 8 और इधर है 9, 9 बड़ा है 8 से, 9 किसका डेनोमिनेटर है 9/12 का, तो ये बड़ा हुआ 8/12 से। लेकिन आपको अपना आंसर देना है भाई, आपको हमेशा अपना आंसर क्वेश्चन के ही फॉर्म में देना होगा, करेक्ट। तो 8/12 की ओरिजिनल फॉर्म थी 2/3 less than as it is, 9/12 की ओरिजिनल फॉर्म थी 3/4, 2/3 लेस देन 3/4। तो काफी तरह से इस क्वेश्चन को पूछा जाता है। कैसे? अभी तो कंपेयर लिखा हुआ आ गया, कभी कभी लिखा आएगा which one is greater, which one is greater, तो आपको बताना पड़ेगा कौन सा ग्रेटर है। कभी कभी वो पूछ लेगा which one is smaller, तो आपको बताना पड़ेगा कौन सा स्मॉलर है। बात समझ में आई? और अगर अभी तो दो कंपेयर है, दो नंबर को कंपेयर है, तो आप आराम से बता सकते हो कि दोनों इक्वल है या नहीं है, इनमें से कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है। लेकिन अगर तीन नंबर या तीन से ज़्यादा नंबर, तीन या तीन से ज़्यादा नंबर आपको मिलते हैं कंपेयर करने के लिए रेशनल नंबर, तो उनमें क्या करेंगे? तो बेटा उसमें हमें अरेंज करना पड़ेगा, या तो असेंडिंग ऑर्डर में या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में। एक क्वेश्चन कराऊंगा वैसा भी, no need to worry about that. इसको आप नोट कर लो, फिर करते हैं कुछ और questions in the same series. हो गया है नोट? हाँ सर नोट हो गया, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे। ये देखिए, मैंने कहा था ना क्वेश्चन को अलग अलग तरह से पूछा जा सकता है। सिंबॉलिक फॉर्म में पूछा गया है कि भाई फिल करना है ये, ये या ये, greater than, less than, equal to का साइन आपको फिल करना है, ठीक है। बिल्कुल वैसे ही होगा, बस साइन बॉक्स में फिल कर देंगे। देखिए -5/7, -5/7, 2/3, -5/7, 2/3। बात समझ में आ रही है? हाँ सर बात समझ में आ रही है। डिनोमिनेटर सेम है? नहीं सर, डिनोमिनेटर सेम नहीं है। अगर डिनोमिनेटर सेम होते तो हम न्यूमरेटर को कंपेयर करके इन rational numbers को कंपेयर कर लेते, लेकिन डिनोमिनेटर सेम नहीं है तो डिनोमिनेटर सेम करने पड़ेंगे ना sir. What a big deal. 7 और 3 का एलसीएम क्या है मुझे जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइएगा। वीडियो पॉज करिए, कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए 7 और 3 का एलसीएम। सर 21, बहुत बढ़िया बेटा, जो 21 सोच रहे थे उनको मेरी तरफ से बहुत बहुत thank you. All right students, चलिए -5/7 है और एक 2/3 है। डिनोमिनेटर में चाहिए 21, डेनोमिनेटर में चाहिए 21। ऑल राइट सर, 7 की मल्टीप्लाई किस नंबर से की जाए 21 आए? सर 3 से। -5 की भी 3 से करनी पड़ेगी, -5 की 3 से की -15। 3 की मल्टीप्लाई किस नंबर से करें 21 आए? सर 7 से, तो 2 की भी 7 से करनी पड़ेगी 14। आ रहा है समझ? हाँ सर, बेहतरीन समझ में आ रहा है। तो -5/7 बन गया -15/21, 2/3 बन गया 14/21। डेनोमिनेटर्स हो गए हैं सेम, डेनोमिनेटर्स हो गए हैं सेम। तो एक का न्यूमरेटर -15 है, एक का 14 है। ऑल राइट, तो ये बड़ा हो गया भाई, बात समझ में आ गई, ये वाला बड़ा हो गया। पॉजिटिव नंबर हमेशा नेगेटिव नंबर से बड़ा होता है, क्लियर है बिल्कुल। Positive is always greater than negative. तो -15 अपॉन -15 किसका न्यूमरेटर था? -15/21 का। 14 किसका न्यूमरेटर था? 14/21 का। तो भाई -15/21, -15/21 की ओरिजिनल फॉर्म -5/7, 14/21 की ओरिजिनल फॉर्म 2/3, 2/3 बिगर। कौन सा साइन आएगा? ये वाला। सर एक बात बताइए, इतना लंबा करने की क्या जरूरत थी, हमें तो पता है पॉजिटिव वाला बड़ा होता है नेगेटिव से। हाँ बेटा, आप फिल कर देंगे, आप इसको फिल कर सकते हैं। अगर 1 मार्क्स में आता है या फिर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आता है फिलअप की फॉर्म में या एमसीक्यू की फॉर्म में, तो आप आराम से देखिए, positive is always greater than negative number. लेकिन अगर सॉल्व करने के लिए आ गया और आप सिर्फ ऐसे लगा करके आएंगे तो भाई आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे पूरे। सॉल्व करने के लिए अगर आया, 2 मार्क्स में अगर आया तो बेटा इस तरह से करेंगे इसको सॉल्व। प्रूफ करने के लिए आया तो भी ऐसे ही करेंगे। हालांकि अगर 1 मार्क्स में आता है तो आप कह सकते हो positive is always greater than negative number, और ये हो गया ऐसे। ऑल राइट, नोट कर लीजिएगा बेटा जल्दी से इसको। ओके स्टूडेंट्स, चलिए सेकंड देखते हैं। Same question part 2, -4/5, -4/5, -5/7। Denominator same नहीं है तो एलसीएम ले लेते हैं डेनोमिनेटर का, 5 का और 7 का LCM sir 35। All right, -4/5 एक रेशनल नंबर, -5/7 एक और रेशनल नंबर। डेनोमिनेटर में मुझे बनाना है 35। कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छे से मैं समझा चुका हूँ क्यों ऐसा हो रहा है, करेक्ट। तो ये है 5, 5 की मल्टीप्लाई किस नंबर से की जाए जो 35 आए सर 7 से, तो न्यूमरेटर की भी 7 से करनी पड़ेगी। 7 की मल्टीप्लाई किस नंबर से की जाए 35 आए सर 5 से, तो न्यूमरेटर की भी 5 से करनी पड़ेगी। 7 4 28, अपोजिट साइन तो नेगेटिव, 5 5 25, अपोजिट साइन तो नेगेटिव। डेनोमिनेटर्स हो गए हैं सेम, डेनोमिनेटर्स हो गए हैं सेम, न्यूमरेटर कंपेयर हो जाएंगे। एक का न्यूमरेटर है -28 और एक का है -25। बताइए भाई कौन सा साइन आएगा? तो देखिए कौन सा बड़ा है। सर वैसे तो 28 बड़ा है, अगर आप माइनस साइन को इग्नोर कर देंगे तो 28 बड़ा है, लेकिन भाई ये माइनस है, माइनस में छोटा वाला बड़ा होता है, तो -25 is bigger than -28, और we can say that -28 is smaller than -25। -28 is numerator of -28 upon 35, -25 is numerator of -25 upon 35, sign as it is. Original form of -28 upon 35, -28 upon 35 की original form -4 upon 5, -25 upon 35 की ओरिजिनल फॉर्म -5 upon 7। कौन सा सिंबल आएगा सर? ये वाला। ऑल राइट, आ रहा है समझ? हाँ सर, ये आ गया भाई आंसर। क्लियर है? हाँ सर, बहुत ज़्यादा आसान है। आप पार्टीशन बना दीजिएगा, ये बन गया भाई पार्टीशन। नोट कर लीजिएगा इसको जल्दी से प्यारे बच्चों। हो गया है नोट? हाँ जी सर हो गया है। तो बढ़ते हैं आगे। Next question, write the following rational number in ascending order. देखिए असेंडिंग ऑर्डर में पूछा गया है, असेंडिंग ऑर्डर मतलब स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट अपने को अरेंज करना है। ये आपसे डिसेंडिंग भी पूछ सकता था, तो जैसे ये करेंगे वैसे ही वो हो जाएगा, अरेंजमेंट चेंज हो जाएगा बस लास्ट में। और ये कंपेयर करने के लिए भी कह सकता है, कंपेयर करना अगर कहा तीन या तीन से ज़्यादा रेशनल नंबर को कंपेयर करने के लिए अगर कहा तो फिर भी हमें अरेंज ही करना पड़ेगा, या तो असेंडिंग ऑर्डर में या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में। समझ में आ रहा है? हाँ सर समझ में आ गया। चलिए भाई कैसे करेंगे देखिए, पार्ट फर्स्ट, दोनों तरह के क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे रखे हुए हैं, जिनका डिनोमिनेटर सेम है वो भी, जिनका डिनोमिनेटर सेम नहीं है वो भी, क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था हर वैरायटी के क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस हो जाएंगे आज। तो देखिए भाई, -3/5, -2/5, -1/5। कंपैरिजन आपसे आता है तो यहाँ पर कुछ भी नहीं करना आपको, आपको क्या कंपेयर करना है? न्यूमरेटर, क्योंकि डिनोमिनेटर सेम है, राइट। तो देखिए here सबसे छोटा कौन सा है इनमें? सबसे छोटा भाई असेंडिंग है, न्यूमरेटर देखिए -3 -2 -1। सबसे छोटा कौन सा होगा? सबसे छोटा सर -3 ही होगा। -3, -3 के बाद -2, -2 के बाद -1, सबसे छोटा फिर उससे बड़ा और -2 से बड़ा -1। Clear, understood? Ascending order में कर दीजिएगा अरेंज, असेंडिंग ऑर्डर। आंसर हमेशा आपको ओरिजिनल फॉर्म में ही देना है। -3 किसका न्यूमरेटर है? -3/5 का। -2 किसका न्यूमरेटर है? -2/5 का। -1 किसका न्यूमरेटर है? -1/5 का। ये हो गया भाई अरेंज असेंडिंग ऑर्डर में। क्लियर है? क्योंकि ये क्वेश्चन आसान था, इजीली हो गया, क्योंकि denominators are already like, denominators of all the rational number are already same, that's why. अगर ये सेम नहीं होते तो इनको सेम हम बनाते, जैसे कि सेकंड पार्ट में हम बनाएंगे। नोट कर लीजिएगा इसको जल्दी से बच्चों। चलिए भाई सेकंड पार्ट देखते हैं और बनाते हैं denominator same. Given numbers are कर लो, या जैसे पिछला क्वेश्चन किया था वैसे ही कर लो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। -1/3, -2/9, -4/3। डेनोमिनेटर सेम नहीं है, 3 और 9 है। एलसीएम आप 3 3 9 का लीजिए या 3 और 9 का लीजिए, एक ही बात है। तो एलसीएम ले लेता हूं भाई मैं, 3 9 3 का लीजिए या 3 9 का लीजिए, एलसीएम 9 ही आएगा। ऑल राइट, मतलब मुझे इन सबको कन्वर्ट करना है इक्विवेलेंट रेशनल नंबर में जिनका डिनोमिनेटर 9 है, क्योंकि मुझे एक इनको कन्वर्ट करना है एक ऐसे नंबर में जिनका डिनोमिनेटर 9 हो, क्योंकि मेरे को डिनोमिनेटर्स लाइक करने हैं, यही मेरा ऑब्जेक्टिव है। डिनोमिनेटर्स लाइक करने हैं, यही मेरा ऑब्जेक्टिव है। समझ में आ गई ये बात? हाँ सर, बात समझ में आ गई है। तो चलिए ये और ये -2/9, भाई ये तो पहले से ही 9 है, यहाँ तो भाई एक फॉर्मेलिटी हो जाएगी ताकि सीरीज में लिखा जाए, चाहो तो वो भी ना करो। देखिए भाई 3 की मल्टीप्लाई किस नंबर से की जाए 9 आए? सर 3 से, तो -1 की भी 3 से करो बॉस। 9 की मल्टीप्लाई किस नंबर से की जाए जो 9 आए? 1 से, तो -2 की भी 1 से करो। भाई ये वाला स्टेप अगर आप ना भी लिखते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है बच्चों। ऑल राइट, 3 की मल्टीप्लाई किस नंबर से करें 9 आए? सर 3 से, तो -4 की भी 3 से, 4 3 12। All right, 4 3 12, negative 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 negative, सारे नेगेटिव हैं भाई।
सारे नंबर नेगेटिव है, नेगेटिव नेगेटिव नेगेटिव, बहुत बढ़िया। डेनोमिनेटर्स हो गए सेम। अब ये बन गया बिल्कुल फर्स्ट वाले के जैसा। फर्स्ट वाले में यहाँ के बाद का काम हुआ था, इसमें अब इसके आगे का काम होगा। ऑल राइट स्टूडेंट्स, चलिए तो देखते हैं आगे। अब आपको करना है न्यूमरेटर को, आपको करना है न्यूमरेटर को कंपेयर। -3 -2 -12, सबसे छोटा कौन सा है? सबसे छोटा बड़ा वाला होगा -12। ऑल राइट, आ रहा है समझ? -12, -12 से छोटा -3, -3 से छोटा -2। ओ उल्टा बोल दिया मैंने, सबसे छोटा -12, उससे बड़ा -3, -3 से बड़ा -2। अब सही है, करेक्ट। मैंने बोल गलत दिया लेकिन मतलब मेरा वही था भाई। सबसे छोटा -12, उससे बड़ा -3, उससे बड़ा -2, या आप कह सकते हो सबसे बड़ा -2, उससे छोटा -3, सबसे छोटा -12। असेंडिंग ऑर्डर है तो ऐसे नहीं बोलेंगे सबसे बड़ा, कैसे बोलेंगे? सबसे छोटा, उससे बड़ा, उससे बड़ा। ऑल राइट, अब सही है? हाँ सर अब सही है, बहुत बढ़िया भाई। -12 -3 -2, -12 किसका डेनोमिनेटर था? -12/9 का। -3 किसका डेनोमिनेटर था? -1 अपॉन न्यूमरेटर था, सॉरी मैंने फिर गलत बोल दिया बेटा, सॉरी फॉर that. और -2 किसका न्यूमरेटर था? -2/9। बेटा ये सब न्यूमरेटर है ना, तो गलती से वो डेनोमिनेटर निकल गया मुझसे, हो जाता है कभी कभी ऐसा। अभी सही है? हाँ सर सही है। -12 किसका न्यूमरेटर था? -12/9 का। -3 किसका न्यूमरेटर था? -3/9 का। और -2 किसका न्यूमरेटर था? -2/9 का। अब सही है। अब इनकी ओरिजिनल फॉर्म में हम लिखेंगे, इनकी ओरिजिनल फॉर्म में -12/9 की ओरिजिनल फॉर्म क्या है? -12/9 की -4/3 है। -1/9 की ओरिजिनल फॉर्म क्या है भाई? -3, अब ठीक है। -3/9 की ओरिजिनल फॉर्म क्या है सर? -3/9 की ओरिजिनल फॉर्म -1/3 है। -2/9 की ओरिजिनल फॉर्म -2/9 ही है। ऑल राइट स्टूडेंट्स, आ गया समझ? हाँ सर समझ में आ गया। क्या किया? सबसे पहले इनके डेनोमिनेटर सेम किए, डेनोमिनेटर सेम करने के बाद न्यूमरेटर कंपेयर किए, न्यूमरेटर कंपेयर करते ही हमारा क्वेश्चन हो गया। All right, -12 -3 -2, -12 -3 -2, सबका डेनोमिनेटर 9 9 9। ऑल राइट, इसकी ओरिजिनल फॉर्म यहाँ रखी, इसकी ओरिजिनल फॉर्म यहाँ रखी, इसकी ओरिजिनल फॉर्म यहाँ रखी। आ गया समझ में? हाँ सर समझ में आ गया। और यहाँ लिख दीजिएगा आप असेंडिंग ऑर्डर, कहाँ पर? या तो इसके ऊपर लिखिए या फिर इसके साइड में।
All right, note कर लीजिएगा इसको जल्दी से, आसान सा ये क्वेश्चन था भाई लोगों। हो गया नोट? हाँ जी सर हो गया। ठीक है, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं न्यू कॉन्सेप्ट। तो बेटा न्यू कॉन्सेप्ट आया है आइडेंटिटीज एंड इनवर्स। क्या कॉन्सेप्ट आया है? Identities and inverse. Identities में हम पढ़ेंगे additive identity and multiplicative identity. Inverse में हम पढ़ेंगे additive inverse and multiplicative inverse. मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था। तो देखिए भाई एडिटिव आइडेंटिटी क्या है, तो मैं आपको सिखाता हूं भाई। देखिए additive identity, additive identity, correct boss. Additive word जो वर्ड है इससे आपको समझ में आ गया कि भाई एडिशन होना है। आया समझ में? हाँ सर, एडिटिव से समझ में आ गया, कहीं ना कहीं कुछ ऐड से रिलेटेड है। और बॉस आइडेंटिटी का मतलब, आइडेंटिटी वर्ड आया एक वर्ड से, कौन से वर्ड से? आइडेंटिकल। आइडेंटिकल का मीनिंग होता है सेम। अगर आपको ये बात समझ में आ गई तो आपको बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ना एडिटिव आइडेंटिटी में ना मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी में। बात समझ में आ गई? हाँ सर समझ में आ गई। तो ध्यान से देखिए क्या है बात। एडिटिव का मतलब कुछ ऐड होगा, आइडेंटिटी का मतलब सेम आएगा। मतलब ये है कोई रेशनल नंबर है सपोज x, x में क्या ऐड करें जो भाई x ही आए, 5 में क्या ऐड करें जो 5 ही आए, p upon q में क्या ऐड करें जो p upon q ही आए। सर इतनी सी बात, 0 0 0। किसी भी नंबर में आप अगर 0 ऐड करेंगे तो वो नंबर खुद ही आएगा। तो भाई इसका मतलब ये हुआ एडिटिव आइडेंटिटी का मतलब, एडिटिव मतलब ऐड करेंगे, आइडेंटिटी का मतलब सेम आएगा। क्या ऐड करेंगे जो आंसर सेम आएगा रेशनल नंबर में? सर 0। तो एडिटिव आइडेंटिटी क्या हुई? एडिटिव आइडेंटिटी हुई 0। बात समझ में आ गई? 0 is an additive identity. 0 आप किसी भी नंबर में ऐड करो वो नंबर खुद ही आएगा। ओके सर, तो देखिए a is a rational number, then a plus 0 equal to a. Examples, x is, चलिए x तो हो ही गया, 2/3 प्लस plus 0, -2 upon 41 plus 0, you will get -2 upon 41। तो 0 is an additive identity. आ गया समझ? हाँ सर। बेटा नोट कर लो इसको जल्दी से, क्विकली एकदम। ओके स्टूडेंट्स, चलिए बढ़ते हैं आगे। मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। तो अभी हमने एडिटिव आइडेंटिटी समझा, अब हम समझेंगे multiplicative identity. Multiplicative identity, identity फिर से वही बात, आइडेंटिकल, आइडेंटिकल का मतलब सेम, एडिटिव का मतलब एडिशन, तो मल्टीप्लिकेटिव का मतलब मल्टीप्लिकेशन। मतलब क्या होगा? मल्टीप्लिकेशन होगा। मल्टीप्लिकेशन किस नंबर से मल्टीप्लाई करें किसी रेशनल नंबर की वो खुद ही आए? सर 1 से। कोई भी रेशनल नंबर ले लीजिएगा, 2/3 की मल्टीप्लाई किस नंबर से करें 2/3 आए? सर 1 से। -2/6 की मल्टीप्लाई किस नंबर से करें जो -2/6 ही आए? सर 1 से। तो 1 क्या हुई? मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। क्या हुई? 1। आया समझ में? देख लीजिएगा, ए एक रेशनल नंबर है तो a multiply by 1 equal to a। Clear है? बिल्कुल बहुत आसान है बेटा। अब जाके आपको समझ में आया होगा कि ये क्यों होता है, क्या होता है, कैसे होता है। कंफ्यूज नहीं होना है, सब कुछ छिपा हुआ है नेम में। आइडेंटिटी, आइडेंटिकल मतलब सेम। ऑल राइट बच्चों, नोट कर लो इसको जल्दी से। हाँ जी भाई, आ गया समझ? हाँ सर। तो हमने आइडेंटिटीज पढ़ ली भाई, दोनों आइडेंटिटीज अच्छे से पढ़ ली। अब देखते हैं इनवर्स। पहला वाला है एडिटिव इनवर्स। देखिए भाई, एडिटिव इनवर्स क्या है, ध्यान से देखिए क्या लिखा है, number plus additive inverse equal to 0। मतलब कोई नंबर, कोई भी रेशनल नंबर आप ले लो, जैसे कि 2/3 प्लस एडिटिव इनवर्स, अभी नहीं पता क्या है, इक्वल टू 0। 2 में क्या ऐड करें, 2/3 में क्या ऐड करें जो 0 आ जाए? 2/3 में क्या ऐड करें जो 0 आ जाए? क्या ऐड करें? Additive inverse. 2 में जिसे ऐड करेंगे उसको कहेंगे एडिटिव इनवर्स। अगर रिजल्ट आता है तो रिजल्ट आता है 0 तो इसमें 2/3 में, not 2, 2/3। 2/3 में क्या ऐड करूं जो 0 आ जाए? सर 2/3 में क्या ऐड करना है? माइनस का 2/3 करना है सर।
और माइनस के 2/3 में क्या ऐड करूं जो 0 आ जाए? सर प्लस का 2/3, तभी तो ये कटेंगे, आंसर 0 आएगा। मतलब ये हुआ कोई भी नंबर का अगर आपको एडिटिव इनवर्स फाइंड करना है तो क्या करेंगे, उस नंबर का जो भी नंबर है उसका निगेटिव फाइंड करेंगे। अगर 2/3 है तो 2/3 का निगेटिव -2/3, अगर -2/3 है तो -2/3 का निगेटिव +2/3, -2/3 का निगेटिव प्लस का 2/3। मतलब कहने का यह है साइन हो जाएगा चेंज, साइन हो जाएगा change. If a number is positive, अगर नंबर पॉजिटिव है then add negative sign to find the additive inverse, और अगर नंबर नेगेटिव है then add negative sign. देखिए नंबर पॉजिटिव है तो भी आपको निगेटिव साइन ऐड कर देना पड़ेगा, उससे पहले आपको मिल जाएगा उसका एडिटिव इनवर्स। और अगर नंबर नेगेटिव है तो भी उसके सामने उससे पहले आपको नेगेटिव साइन ऐड करना पड़ेगा, माइनस माइनस मिल जाएगा आपको पॉजिटिव, मिल जाएगा आपको एडिटिव इनवर्स। बात समझ में आई? चलिए एक एग्जांपल और लेते हैं, जैसे कि रेशनल नंबर है कोई -2, -2 का फाइंड करना है आपको एडिटिव इनवर्स। -2 में क्या ऐड करेंगे जो 0 आएगा? सर 2। अब देखिए -2 number is positive, sorry यहां देखिए number is negative, number negative है, नंबर नेगेटिव है, 2 नेगेटिव है, add negative sign to find the additive inverse. -2 में ऐड कर देंगे, मतलब पहले क्या जोड़ देंगे, नेगेटिव साइन लगा देंगे, माइनस माइनस प्लस, क्या आया 2, ये देखिए 2, एडिटिव इनवर्स। बात समझ में आ गई? मतलब कहने का ये है साइन हो जाएगा चेंज। अगर प्लस का 2 है तो -2 एडिटिव इनवर्स, -2 है तो उसका एडिटिव इनवर्स +2, अगर 8 है तो उसका एडिटिव इनवर्स -8, और अगर -9 है तो उसका एडिटिव इनवर्स +9। बात समझ में आई? देखिए 5/3 का एडिटिव इनवर्स -5/3, -5/3 का एडिटिव इनवर्स 5/3, 5/3 का एडिटिव इनवर्स -5/3, -5/3 का एडिटिव इनवर्स 5/3, डबल एरो लगा हुआ है। बात समझ में आई? अब आप मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में ऐसा कौन सा नंबर है जो खुद का ही एडिटिव इनवर्स है, ऐसा नंबर जिसका एडिटिव इनवर्स वो खुद ही है, ऐसा नंबर जिसका एडिटिव इनवर्स वो खुद ही है। आपको बताना है मुझे कमेंट सेक्शन में। I am waiting बच्चों। आपको समझ में आ गया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, नहीं समझ में आया तो यहां देखिएगा। 0 में मैं क्या ऐड करूं जो आंसर 0 आए? सर 0 में 0 ही ऐड करो। 0 में क्या ऐड करूं जो 0 आए? सर 0। तो भाई 0 0 is additive inverse, 0 is additive inverse of its own, of its own. 0 खुद का ही एडिटिव इनवर्स है। बेटा ऐसा क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, ऐसा रेशनल नंबर बताइए, ऐसा रेशनल नंबर बताइए जो खुद का ही एडिटिव इनवर्स हो, तो कौन सा है वो? 0। नोट कर लीजिएगा इसको जल्दी से, इसके बाद करेंगे multiplicative inverse. Alright, note it down. Okay बच्चों, आ गया समझ? हाँ सर समझ में आ गया, ठीक है, बढ़ते हैं आगे फिर। मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, भाई एडिटिव इनवर्स में ऐड कर रहे थे, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स में मल्टीप्लाई करेंगे। कोई नंबर है, सपोज 2 है, 2 की मल्टीप्लाई किस नंबर से करें जो 1 आए? 2 की मल्टीप्लाई किस नंबर से करें जो 1 आए? सर 2 की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी आपको 1/2 से, तभी तो 2 से 2 कटेगा और 1 आएगा। बहुत बढ़िया बात। 3/5, 3/6 है मान लो, 3/6 की मल्टीप्लाई किस नंबर से करें जो 1 आए? सर 3/6 की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी आपको 6/3 से, 6/3 से, 6 से 6 कैंसिल, 3 से 3 कैंसिल, आंसर आया 1। मतलब हो क्या रहा है, एक और देख लो, 2/7, 2/7 की मल्टीप्लाई किस नंबर से करें जो 1 आए? सर 2/7 की करनी पड़ेगी आपको 7/2 से, 7 से 7 कैंसिल हुआ, राइट, 2 से 2 कैंसिल हुआ, आंसर आया 1। मतलब हो क्या रहा है, मतलब हो क्या रहा है, मल्टीप्लाई हो रही है उसके रेसिप्रोकल से, और रेसिप्रोकल को कहते हैं मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। देख लीजिएगा, नंबर की मल्टीप्लाई मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स से करेंगे तो 1 आएगा, नंबर की मल्टीप्लाई मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स से करेंगे तो 1 आएगा। मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स को कहते हैं reciprocal of the number, multiplicative inverse को कहते हैं रेसिप्रोकल ऑफ the number. बात समझ में आ रही है? हाँ सर बात समझ में आ रही है। Number into multiplicative inverse equal to 1। Suppose कोई नंबर है 3, 3 का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा? 3 का रेसिप्रोकल 1/3, that's it. बात समझ में आई? तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या है? रेसिप्रोकल है। देख लीजिएगा, ये लिखा हुआ reciprocal of the number. To obtain the multiplicative inverse of a rational number, interchange its numerator and denominator.
To obtain a multiplicative inverse, multiplicative inverse find करने के लिए किसी रेशनल नंबर के interchange its numerator and denominator. Numerator and denominator जब इंटरचेंज होते हैं तो निकल के आता है रेसिप्रोकल। तो multiplicative inverse is nothing but reciprocal. 5/3 का रेसिप्रोकल 3/5, 3/5 का रेसिप्रोकल 5/3। तो 5/3 and 3/5 both are multiplicative inverse of each other. बात समझ में आ गई? ऐसा ही एक और एग्जाम्पल दीजिए मुझे कमेंट सेक्शन में। 5/3, 3/5 जैसा 2/7, 7/2, 2/7 and 7/2 are multiplicative inverse of each other. ठीक है, because they both are reciprocal of each other. तो आपने जैसे मुझे पहले बताया था अभी पिछली वाली स्लाइड पर, वो नंबर जो खुद का ही एडिटिव इनवर्स था, ऐसे ही मुझे नंबर बताइए जो खुद का ही मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है। Your count down start. जल्दी बताइए भाई, जल्दी बताइए भाई, ऐसा नंबर जो खुद का ही मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है। सर 1, 1 की मल्टीप्लाई आप किस नंबर से करेंगे जो 1 आएगा? सर 1 से, क्योंकि 1/1 का रेसिप्रोकल 1/1 ही है। ठीक, बहुत बढ़िया बात भाई। 1 is multiplicative inverse of its own, खुद का ही मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है। बेटा 1 के अलावा कोई और नंबर भी है क्या? हाँ सर, जैसा 1 वैसा ही -1, -1 का रेसिप्रोकल भी -1 ही है। तो यहाँ मैंने स्पेस इसलिए ही थोड़ी सी दी थी आपको। 1 and 1 and -1 are multiplicative inverse of its own. 1 और -1 दो ऐसे नंबर हैं जो खुद के ही मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स हैं। सर 0 भी है क्या? ना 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 ना, 0 बिल्कुल नहीं है भाई। क्यों? 0 को आप लिख सकते हो 0/1, 0/1 की मल्टीप्लाई अगर हम इसके रेसिप्रोकल से करें, 0/1 का रेसिप्रोकल 1/0, 1/0 होता है not defined, तो आंसर 1 नहीं आएगा, आंसर भी आ जाएगा not defined. बात समझ में आ गई क्या? हाँ सर बात समझ में आ गई। तो भाई ध्यान रखना, दो नंबर कौन से हैं वो, 1 and -1। Clear? All right students, तो ये इंपॉर्टेंट नोट था, नोट करके मैंने आपको लिखवाया। ध्यान रखना, एडिटिव इनवर्स वाले केस में 0, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स वाले केस में 1 and -1। Note down quickly बच्चों, जल्दी से कर लो इसको नोट।
ओके स्टूडेंट्स, हो गया? हाँ सर हो गया। चलिए बढ़ते हैं आगे, करते हैं कुछ questions. Write the additive inverse of each of the following. Additive inverse बताना है भाई किसका, -5/9 का। बहुत सिंपल है, बहुत ज़्यादा सिंपल है, आसान आसान से क्वेश्चन है, बिल्कुल छोटे बच्चों वाले। Additive inverse of -5/9 equal to -5/9 का एडिटिव इनवर्स +5/9, करेक्ट। क्या किया, माइनस से पहले माइनस लगाया, इससे पहले माइनस लगाया तो माइनस माइनस कैंसिल हुआ, या फिर आप डायरेक्टली कर सकते हो माइनस वाले का प्लस, प्लस वाले का माइनस, साइन हो जाएगा चेंज। कहने का मतलब है ये। नेक्स्ट पार्ट देखिए, 2/8, इसको आप 1/4 भी लिख सकते हो सिंपलेस्ट फॉर्म में। आंसर 1/4 को क्वेश्चन मार्क के मान के भी हो सकता है, आंसर शीट में आंसर 2/8 को क्वेश्चन मान के भी हो सकता है। रुक जाओ देख लो। Additive inverse of 2/8 is, इसका आंसर -2/8 भी हो सकता है और -1/4 भी हो सकता है। बात समझ में आई? हाँ सर समझ में आ गई। ये आंसर भी ठीक है, ये आंसर भी ठीक है। बेस्ट आंसर ये है वैसे, क्योंकि ये सिंपलेस्ट फॉर्म में है। आ गया समझ? आसान सा क्वेश्चन, एडिटिव इनवर्स अगर आपसे पूछा जाए ब्लाइंडली साइन चेंज कर देना, that's it, है ना। और इसके पीछे की मैथ आपको मैंने समझा दी है, नोट कर लो इसको जल्दी से प्यारे बच्चों। हो गया? हाँ जी सर हो गया। चलिए बढ़ते हैं आगे। रेसिप्रोकल ऑफ, इस पूरे का रेसिप्रोकल पूछा है, पहले इसको सिंप्लीफाई कर लो। ये हो जाएगा 2 multiply 1/7 multiply 5, 2 1 ज़ा 2, 7 5 ज़ा 35, 2/35 का रेसिप्रोकल 35/2, 35/2 ये रहा भाई, ये रहा। आसान सा क्वेश्चन। रेसिप्रोकल का मतलब होता है न्यूमरेटर डेनोमिनेटर।
न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की पोजीशन स्वैप हो जाना, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की पोजीशन स्वैप हो जाना, इंटरचेंज हो जाना। बात समझ में आई? इसको कहते हैं रेसिप्रोकल। क्लियर? आसान सा, बहुत ज्यादा आसान सा ये क्वेश्चन था, नोट कर लीजिएगा इसको। ओके बच्चों, बढ़ते हैं आगे फिर। Write the multiplicative inverse of each of the following. अभी हमने एडिटिव इनवर्स फाइंड किया, अब हम मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स फाइंड करेंगे। -13/19 क्या फाइंड करना है सर? फाइंड करना है multiplicative inverse. Multiplicative inverse, multiplicative inverse of -13/19। भाई मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या बताया था? रेसिप्रोकल। -13/19 का रेसिप्रोकल -19/13। माइनस ऊपर ही रहेगा भाई, माइनस को ऊपर ही रखेंगे हम, क्योंकि सिंपलेस्ट फॉर्म में माइनस नीचे नहीं आता। अगर आप इसका रेसिप्रोकल ऐसे भी कर देंगे ना, कैसे सर? ऐसे देखो ध्यान से, ऐसे भी अगर आप कर देंगे तो मैं इसकी ऊपर नीचे -1 से मल्टीप्लाई करके यही आंसर ले आऊंगा। कौन सा वाला? जो पहले लिखा था -19/13। क्लियर है बिल्कुल? हाँ सर क्लियर है। नेक्स्ट पार्ट देखिएगा, 1/5। आंसर मुझे जल्दी से चाहिए कमेंट सेक्शन में, मेरे लिखने से पहले पहले जल्दी से आंसर लिख दीजिए फटाफट। अभी और 20 सेकंड है। I hope कुछ बच्चों ने टाइप कर दिया होगा। Yes, multiplicative inverse of 1/5 is 5/1। 5/1 को आप 5 कह सकते हो। बात समझ में आ रही है? हाँ सर। -1 का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स तो -1 ही होता है, अभी बताया है। चलिए पहले ये कर लीजिएगा नोट, उसके बाद मैं आपको ये लिखवाऊंगा थर्ड वाला। हो गया? हाँ सर हो गया। पता तो है -1 ही आंसर आएगा। मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स ऑफ -1, -1 को हमने मान लिया -1 अपॉन -1 अपॉन 1 कर दिया इसका रेसिप्रोकल। ये हो गया भाई, ये 1 ऊपर ग्रीन वाला और ये -1 नीचे, माइनस पहुंच जाएगा ऊपर और अपॉन में 1 एज्यूम हमने कर रखा, हटा दो इसे, 1 माइनस का, तो -1 का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स -1 ही आ गया, आप देख सकते हो। ऑल राइट, आ गया समझ? हाँ सर समझ में आ गया। नोट कर लो बेटा इसको जल्दी से, आसान सा ये कॉन्सेप्ट था और हमने इसी के साथ पढ़ लिया भाई, कंप्लीट कर लिया है आइडेंटिटीज एंड इनवर्स वाला कॉन्सेप्ट। नोट कर लीजिएगा इसको जल्दी से बच्चों। हो गया नोट? हाँ जी सर हो गया। चलिए बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, fill in the blanks with suitable values. 2/5 में क्या ऐड करें जो 2/5 ही आए? आसान सा क्वेश्चन प्यारे बच्चों, सर 0। 12/5 की मल्टीप्लाई किस नंबर से करें जो 2 whole 2/5 आए? 2 होल 2/5 क्या है पहले ये देख लो भाई, 2 होल 2/5 है, 5 2 10 और 12/5। 12/5 की मल्टीप्लाई किस नंबर से करें जो सर 12/5 ही आए? सर 1 से। कितना आसान सा ये क्वेश्चन था, बहुत ज्यादा आसान क्वेश्चन था भाई, करेक्ट। ऐसे क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव में आ जाते हैं बेटा। चलिए बढ़ते हैं फिर आगे। ये रहा क्वेश्चन आपके सामने। Which of the following is an example of multiplicative identity? Multiplicative identity मतलब रेशनल नंबर की मल्टीप्लाई होगी 1 से, आंसर वही आएगा, ये है मतलब। तो देख लो भाई कौन से ऑप्शन में रेशनल नंबर की 1 से मल्टीप्लाई होकर वही आंसर आ रहा है। ये नहीं है, ये नहीं है, ये देखिए रेशनल नंबर की 1 से मल्टीप्लाई करके वही आंसर आ रहा है। ऑल राइट, तो कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है, these questions are cake walk. Cake walk मतलब हलवा है भाई, बहुत आसान आसान ये क्वेश्चन है अगर कॉन्सेप्ट आपसे आते हैं तो। हो गया नोट? हाँ जी सर हो गया, नोट कर लीजिएगा जल्दी से बच्चों। हो गया जी? जी सर हो गया, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है हमारा ऑपरेशंस ऑन rational numbers. अब हम देखेंगे भाई ऑपरेशंस ऑन रेशनल नंबर, और मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था चार ऑपरेशंस हैं अपने, कौन कौन से? Addition of rational number, subtraction of rational number, multiplication of rational number and division of rational number. All right, तो आज हम बहुत अच्छे से सीख लेंगे rational numbers को ऐड कैसे करते हैं, सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं, मल्टीप्लाई कैसे करते हैं और डिवाइड कैसे करते हैं। तो ध्यान से देखिए, adding rational numbers with like denominators. Case, this is case 1, this is case 2।
अगर आपके पास दो रेशनल नंबर हैं, उनका डिनोमिनेटर लाइक है, लाइक का मतलब बेटा, लाइक का मतलब होता है सेम। अगर दो डिनोमिनेटर्स हैं और सॉरी दो रेशनल नंबर हैं, उनके डिनोमिनेटर्स लाइक हैं, उनके डिनोमिनेटर्स लाइक का मतलब है उनके डिनोमिनेटर सेम है, तो कैसे करेंगे ऐड? तो बेटा बहुत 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 ज़्यादा आसान है। अगर लाइक डिनोमिनेटर्स वाले नंबर्स को आपको ऐड करना है तो न्यूमरेटर में न्यूमरेटर ऐड हो जाएगा, डिनोमिनेटर में कोई चेंज नहीं आएगा। एग्जाम्पल देख लीजिएगा, general example, a upon b plus a c upon b, upon में यहाँ भी b, upon में यहाँ भी b, तो आंसर में भी b। भाई जो कॉमन डिनोमिनेटर रहेगा that will be the denominator of the result, common denominator will be the denominator of the result. बात समझ में आ गई? हाँ सर। न्यूमरेटर में न्यूमरेटर ऐड हो जाएगा, न्यूमरेटर में न्यूमरेटर ऐड हो जाएगा। क्लियर है बिल्कुल? हाँ सर क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है बॉस। ओके भाई ओके, देखते हैं नेक्स्ट। ऐसा कोई एग्जाम्पल? हाँ सर एग्जाम्पल देख लीजिएगा। एग्जाम्पल देखिए, 2/7 प्लस 3/7, सॉरी 3/7 है, मैंने 5 लिख दिया। हाँ सेम डिनोमिनेटर वाला हम ले रहे हैं, denominator 7, denominator 7, same denominator, like denominator, no change in denominator, numerator में न्यूमरेटर ऐड हो जाएगा। ये हो गया भाई 5/7। ओके क्लियर? हाँ सर क्लियर, बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया। मतलब ये हुआ सर, लाइक डिनोमिनेटर्स वाले रेशनल नंबर को ऐड करना बड़ा आसान होता है, न्यूमरेटर में न्यूमरेटर ऐड हो जाता है, डिनोमिनेटर में कोई चेंज नहीं आता है। हाँ बिल्कुल सही समझे। चलिए भाई बढ़ते हैं आगे फिर। Case 2, unlike denominator, like मतलब सेम, अनलाइक सेम का उल्टा change, unequal, correct, unequal denominators. General example दीजिए, जनरल देखिए, general form a upon b c upon d। एक rational number a upon b है, एक c upon d है, b d मतलब दोनों का डिनोमिनेटर डिफरेंट है। तो क्या करेंगे, ध्यान से देखिए भाई, b की मल्टीप्लाई d से की और आ गया डिनोमिनेटर आंसर का। b की मल्टीप्लाई d से, डिनोमिनेटर की मल्टीप्लाई डिनोमिनेटर से की, प्रोडक्ट जो होगा वो डिनोमिनेटर हो जाएगा किसका, आंसर का। और अब क्या करें, अब इसके बाद देखिए ध्यान से, इसके बाद क्रॉस मल्टीप्लाई, ए की मल्टीप्लाई डी से की, यहां लिखा ए इंटू डी, सी की मल्टीप्लाई बी से की, यहां लिखा सी इंटू बी या बी इंटू सी, इन दोनों को ऐड, ये जो बीच वाला साइन था ये एज it is. मतलब ये हुआ, एग्जाम्पल देखिएगा, एग्जाम्पल देखिए 2/3 प्लस 4/5, 2/3 प्लस 4/5, 3 की मल्टीप्लाई 5 से की, रखा डिनोमिनेटर में, 3 की मल्टीप्लाई 5 से की, रखा डिनोमिनेटर में, 2 की मल्टीप्लाई 5 से, ये प्लस बीच में as it is, cross multiply 4 की मल्टीप्लाई 3 से, आया समझ? हाँ सर। 2 5 ज़ा 10, 4 3 ज़ा 12, 5 3 ज़ा 15, ये हो गया 22/15। क्लियर आ गया समझ में? हाँ सर समझ में आ गया। क्या किया, इन दोनों की मल्टीप्लाई 15, इन दोनों की मल्टीप्लाई क्रॉस मल्टीप्लाई किया इस तरह से, क्रॉस बन गया ना, ऐसे करके देखिए क्रॉस बन जाएगा, ये वो बना हुआ उधर, 5 2 ज़ा 10, 4 3 ज़ा 12, 10 और 12 22, बीच में प्लस था ये एज it is. आया समझ में? हाँ सर। बेटा अगर ये आपके समझ में आ गया तो बहुत अच्छी बात है। अभी जब मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगा तो आपको क्वेश्चन ऐसे भी कराऊंगा, और एक और इससे भी आसान एक ट्रिक है वो भी मैं आपको बताऊंगा। एक्चुअली ट्रिक नहीं है, मेथड ही है, वो भी यही काम होता है, लेकिन वो थोड़ा शॉर्ट में हो जाता है, होता है यही काम। ऑल राइट, अभी सारी बात आपको वहां पर समझाई जाएगी, ये और वो दोनों में क्या फ़र्क है। पहले आप इसको कर लीजिएगा नोट। I hope आपको समझ में आ गया how to add rational numbers with same denominator and how to add rational numbers with different denominators as well. Note it down quickly students. Okay students, तो देखते हैं आगे, करते हैं कुछ क्वेश्चंस एडिशन के। देखिए फर्स्ट वाला तो बड़ा आसान है, क्योंकि सर, क्यों सर बताइए क्यों आसान है? क्योंकि डिनोमिनेटर सेम है, no change in denominator. Numerator में न्यूमरेटर को ऐड कर दो, ये आ गया भाई आंसर 6/5। ये भी आपका आंसर हो सकता है और आपका आंसर मिक्स्ड फ्रैक्शन में भी हो सकता है, 5 1 5 और 1 6/5। ऑल राइट, आ गया समझ? सर आप कुछ कह रहे थे अभी। हाँ बेटा मुझे याद है। तो मैं ये सेकंड वाला डिनोमिनेटर दोनों का डिफरेंट है। सर न्यूमरेटर तो सेम है यहाँ पे। बेटे न्यूमरेटर सेम हो ना हो हमें कोई मतलब नहीं उससे, न्यूमरेटर से हमें कोई मतलब नहीं, हमें मतलब है सिर्फ डिनोमिनेटर से। करेक्ट। चलिए अब हम ये सेकंड क्वेश्चन करेंगे दोनों के दोनों अप्रोच से। दोनों अप्रोच से इस क्वेश्चन को करेंगे 3/4 प्लस 3/5। पहली अप्रोच जो आपको मैंने बताई थी अभी अभी, दोनों की मल्टीप्लाई।
फिर cross multiplication, 3 5 3 into 5 plus as it is 3 into 4, 15 plus 12 upon 20, 15 और 12 27 अपॉन 20, ये आपका आंसर, या फिर 21 ज़ा 20 रिमाइंडर 7 आपका आंसर। एक अप्रोच तो ये हुई। दूसरी अप्रोच इधर देखिए, 3 अपॉन 4 प्लस 3 अपॉन 5। क्या करेंगे आप, डेनोमिनेटर्स का लेंगे LCM, lowest common multiple find करेंगे। अभी मैंने आपको बताया कैसे करेंगे, जब हम कंपैरिजन कर रहे थे वहां आपको समझाया गया था। 4 और 5 का LCM 20, 20 की डिवाइड करेंगे 4 से, ध्यान से देखना भाई, 20 की डिवाइड करेंगे 4 से, you will get 5, उस 5 की मल्टीप्लाई न्यूमरेटर से प्लस एज it is. ऐसे ही 20 की डिवाइड करेंगे 5 से, you will get 4, you will get 4, 4 की मल्टीप्लाई न्यूमरेटर से, 5 3 ज़ा 15 प्लस 4 3 ज़ा 12 अपॉन 20, 15 और 12 27 अपॉन 20 आंसर, 21 ज़ा 27 रिमाइंडर आंसर। सर आप तो कह रहे थे डिफरेंट है, है तो यही है, 3 into 5 3 into 5 3 into 4 3 into 4 4 into 5 4 into 5 20 20 20। क्या फायदा हुआ? यहाँ तो दिमाग और खराब हो गया हमारा, किसकी किससे डिवाइड, किसकी किससे मल्टीप्लाई। देखिए पहली बात तो ये दिमाग खराब नहीं हुआ। देखिए डिवाइड डेनोमिनेटर की डिवाइड डेनोमिनेटर से, जो आंसर आएगा उसकी मल्टीप्लाई न्यूमरेटर से। दोबारा समझिए, डेनोमिनेटर की डिवाइड डेनोमिनेटर से, not multiply, denominator की डिवाइड डेनोमिनेटर से, डेनोमिनेटर की डिवाइड डेनोमिनेटर से, जो आंसर आया उसकी मल्टीप्लाई न्यूमरेटर से, plus as it is denominator की डिवाइड डेनोमिनेटर से, जो आंसर आया उसकी मल्टीप्लाई न्यूमरेटर से। ठीक है सर, अब सर समझ में आएगा, चलो माइंड तो रिलैक्स है, लेकिन डिफरेंट क्या है बेटा? ये इस क्वेश्चन में डिफरेंस आपको इसलिए पता नहीं चला क्योंकि इन दोनों का प्रोडक्ट और इन दोनों का एलसीएम, इन दोनों का प्रोडक्ट और इन दोनों का एलसीएम सेम है, इसलिए कोई चेंज नहीं मिला, कोइंसिडेंस है ये। अभी मैं क्वेश्चंस कराऊंगा, सब्ट्रैक्शन में भी कराऊंगा, अगर प्रोडक्ट सेम नहीं है तो क्वेश्चन इजी हो जाता है। ऑल राइट, इसको आप नोट कर लीजिएगा जल्दी से बच्चों, correct, note it down quickly quickly students, quickly.
हो गया नोट बॉस? जी सर हो गया। ठीक है बच्चों, बढ़ते हैं फिर आगे, देखते हैं सब्ट्रैक्शन। बेटा जैसा एडिशन था सेम वैसा ही सब्ट्रैक्शन है, बिल्कुल सेम है। सर बिल्कुल सेम है तो फिर दोबारा क्यों पढ़ा रहे हो? बेटा वो एडिशन था या सब्ट्रैक्शन है, that's it. जहां पर प्लस था आप देखिए ये प्लस, बाकी सब सेम, ये माइनस, ये प्लस, ये माइनस, बिल्कुल सेम वही वर्क होगा। No change in denominator, numerator will subtract from numerator, new denominator की multiply to get the denominator of the answer and A multiply by D minus as it is, B multiply by C. All right, आ गया समझ? हाँ सर समझ में आ गया, बिल्कुल सेम है, बिल्कुल सेम है। रेशनल नंबर को ऐड करना और सब्ट्रैक्ट करना, बस साइन चेंज हो जाएगा, एडिशन की जगह पर सब्ट्रैक्शन हो जाएगा, काम बिल्कुल वही होगा, बीच का ऑपरेशन चेंज हो जाएगा, बस प्रोसेस बिल्कुल वही का वही है। समझ में आ रही है बात? हाँ सर समझ में आ रही है। चलिए तो एक क्वेश्चन कराते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन स्टूडेंट्स आप इसको नोट कर लीजिएगा, बिल्कुल ऐसे ही नोट करना है, बस एडिशन की जगह पर सब्ट्रैक्शन आएगा। लिख लीजिएगा जल्दी से बच्चों। हो गया जी? हाँ जी हो गया। तो देखिए क्वेश्चन देखते हैं, solution part 1, 3/7 minus 1/7, denominator same है तो no change in denominator, numerator से न्यूमरेटर सब्ट्रैक्ट, 2/7 आ गया भाई आंसर। सेकंड देखिए भाई, 2/3 माइनस 3/4, डेनोमिनेटर सेम नहीं है, डेनोमिनेटर सेम नहीं है, तो क्या करेंगे भाई, क्या करेंगे, इन दोनों को लेंगे एलसीएम, 3 और 4 का एलसीएम 12। देखिए एलसीएम वाली अप्रोच से मैं करा रहा हूं, आपको भी ऐसे ही करना है, जल्दी जल्दी क्वेश्चंस आप कर पाएंगे। 12 के डिवाइड 3 से, ध्यान से देखिए, 12 के डिवाइड 3 से क्या आया 4, 4 की मल्टीप्लाई न्यूमरेटर से, सही है भाई, minus as it is, minus as it is, 12 के डिवाइड 4 से क्या आया भाई 3, 3 की मल्टीप्लाई न्यूमरेटर से। ऑल राइट, आ रहा है समझ में? हाँ सर समझ में आ रहा है। 4 2 ज़ा 8, 3 3 ज़ा 9, 4 और 12 as it is, 8 minus 9 minus 1, 8 minus 9 minus 1 upon 12 आ गया भाई आंसर। तो भाई आपसे बहुत अच्छे से आना चाहिए दो रेशनल नंबर को जोड़ना और घटाना। You have to know how to add two rational numbers and how to subtract two rational numbers. All right, note down the solution quickly students. Okay students, let's move ahead now. Let's see multiplication of rational numbers. Multiplication, भाई multiplication तो और भी आसान है। कैसे? न्यूमरेटर की मल्टीप्लाई न्यूमरेटर में, डेनोमिनेटर की मल्टीप्लाई डेनोमिनेटर से। न्यूमरेटर की मल्टीप्लाई न्यूमरेटर से होगी, आपको मिलेगा आंसर का न्यूमरेटर। डेनोमिनेटर की मल्टीप्लाई डेनोमिनेटर से होगी, आपको मिलेगा आंसर का डेनोमिनेटर। कैसे सर? ऐसे n1 upon n2 multiply d1 upon d2, n1 upon n2 multiply d1 upon d2। इससे अच्छा तो बेटा एक काम करिए, ये n1 upon d1 रखिए, ये ज़्यादा सही रहेगा। Numerator 1 denominator 1, numerator 2 denominator 2। तो क्या होगा, न्यूमरेटर की मल्टीप्लाई न्यूमरेटर से, डेनोमिनेटर की मल्टीप्लाई डेनोमिनेटर से, that's it. A upon B into C upon D, कुछ भी हो यहाँ पे, सेम हो चेंज हो कोई फर्क नहीं पड़ता। दो रेशनल नंबर है, ये है रेशनल नंबर पहला वाला और ये है रेशनल नंबर दूसरा वाला। तो न्यूमरेटर की मल्टीप्लाई न्यूमरेटर से, A multiply C A C, denominator की मल्टीप्लाई डेनोमिनेटर से, B multiply D B D. A C is the numerator of result, B D is the numerator denominator of the result. आया समझ में? एग्जाम्पल देखिएगा, 3/5 मल्टीप्लाई 4/3, तो numerator multiply by numerator, denominator multiply by denominator. अगर कुछ चीज कट रही हो या सेम नंबर से डिवाइड हो रही हो न्यूमरेटर और डेनोमिनेटर में तो कर देंगे भाई। आंसर आया आपका 4/5। आप यहां भी इसको कर सकते थे ऐसे। ऑल राइट स्टूडेंट्स, क्लियर है बिल्कुल? हाँ सर क्लियर है। डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर में अगर कोई ऐसा नंबर हो जिसका कोई कॉमन फैक्टर हो तो उस कॉमन फैक्टर से उन दोनों को डिवाइड कर देते हैं, न्यूमरेटर और डेनोमिनेटर में। बात समझ में आ रही है? हाँ सर समझ में आ रही है। तो नोट कर लीजिएगा इसको जल्दी से प्यारे बच्चों। हो गया जी? हाँ जी सर हो गया। ठीक है, तो बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन करते हैं सॉल्व। मल्टीप्लाई 5/9, 5/9 की मल्टीप्लाई करनी है -3/4 से। कैसे करेंगे सर? न्यूमरेटर की मल्टीप्लाई न्यूमरेटर से, डेनोमिनेटर की मल्टीप्लाई डेनोमिनेटर से, ये upon as it is. All right, देखिए मैंने कहा था आपसे न्यूमरेटर और डेनोमिनेटर में अगर कुछ कैंसिल हो रहा हो तो कर देंगे। तो 3 1 ज़ा 3, माइनस है तो -1, 3 3 ज़ा 9, क्या बच रहा है? 5 multiply -1 and 3 multiply 4। 5 multiply -1 -5, 3 4 ज़ा 12, -5 by 12, -5 by 12, ये रहा ऑप्शन ए। आ गई बात समझ? हाँ सर बात समझ में आ गई। अगर आप इसको यहाँ पर डिडक्ट नहीं कर रहे, काट नहीं रहे, तो देखिए 5 3 ज़ा कितना आ जाएगा आंसर। अगर आप इसको यहाँ पर कट नहीं कर रहे, एज it is आप कर रहे हैं, तो 5 3 ज़ा 15, अपोजिट साइन माइनस, 9 4 ज़ा 36। लेकिन ये सिंपलेस्ट फॉर्म पे आंसर नहीं है, हमेशा आपको अपना आंसर सिंपलेस्ट फॉर्म में देना होता है। आपको मैंने बताया था सिंपलेस्ट फॉर्म, बताया था या नहीं? हाँ सर बताई थी आपने। क्या ऐसी फॉर्म जहां पर रेशनल नंबर की ऐसी फॉर्म जिसमें न्यूमरेटर और डेनोमिनेटर में कोई कॉमन फैक्टर ना हो, न्यूमरेटर और डेनोमिनेटर में कोई कॉमन फैक्टर ना हो और डेनोमिनेटर पॉजिटिव हो। चलो डेनोमिनेटर तो पॉजिटिव है, अगर मैं माइनस को इग्नोर कर दूं तो 15 और 36 को देखिए, को प्राइम है क्या? नहीं सर बिल्कुल नहीं है। 15 और 36 दोनों डिवाइड हो जाएंगे 3 से, तो करो डिवाइड, दोनों को 3 से डिवाइड करते हैं भाई। 3 5 ज़ा 15, 3 12 ज़ा 36, तो ये minus as it is -5 by 12। तो ऐसे भी आप कर सकते हो, बट ध्यान रखना answer should be in simplest form. All right, -5/12। आसान सा क्वेश्चन था, नोट कर लीजिएगा जल्दी से प्यारे बच्चों। ऑल राइट स्टूडेंट्स, हो गया सॉल्व? हाँ जी सर हो गया। चलिए तो फिर बढ़ते हैं आगे। Next and last operation, division of rational number. Rational number को डिवाइड कैसे करते हैं बेटा, बड़ा इंपॉर्टेंट है और इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है मल्टीप्लिकेशन, क्योंकि इसमें भी होगी मल्टीप्लिकेशन। है मल्टीप्लिकेशन होगी इसमें? हाँ भैया होगी, सही सुना आपने, होगा डिवीजन लेकिन होगी मल्टीप्लिकेशन। ये क्या बात हुई? पूरी बात सुनो, मल्टीप्लिकेशन होगी सेकंड स्टेप में। कहां पर? सेकंड स्टेप में। अब समझ में आई सर बात, ठीक है सर। क्या करेंगे पहले, सबसे पहले रेसिप्रोकल फाइंड किया जाएगा, किसका? सेकंड रेशनल नंबर का। भाई दो रेशनल नंबर है, दो रेशनल नंबर की डिवाइड हो रही है। Suppose 3/5 divide by 6/4 कर लो, 3/5 डिवाइड बाय 6/4। तो सबसे पहले क्या होगा सर, देखिए क्या लिखा हुआ है। सबसे पहले लिखा हुआ है Find the reciprocal of the second rational number. Second rational number को लिखा हुआ है डिवाइजर। 3/5 डिवाइड हो रहा है 6/4 से। 3/5 डिवाइडेड बाय 6/4, तो 6/4 is divisor, 6/4 is second rational number. तो सबसे पहले आप इसका क्या फाइंड करेंगे सर? सबसे पहले इसका हम फाइंड करेंगे रेसिप्रोकल। 6/4 का रेसिप्रोकल 4/6, करेक्ट। अब step 2, multiply the first rational number with the reciprocal. ये जो फर्स्ट रेशनल नंबर है इसकी मल्टीप्लाई करेंगे रेसिप्रोकल से। मतलब कहने का ये हुआ डिवाइड का साइन रिप्लेस हो जाएगा मल्टीप्लाई के साइन से। The sign of division get replaced by multiplication. The sign of division get replaced by multiplication. आ रहा है समझ में? हाँ सर समझ में आ रहा है। डिवीजन का साइन मल्टीप्लाई के साइन से रिप्लेस हो जाएगा। क्लियर? इस साइन के बाद, इस वाले साइन के बाद जो रेशनल नंबर है उसका रेसिप्रोकल हो जाएगा। तो 6/4, 4/6। अब देखिए ध्यान से, ये बन गया सिंपल क्वेश्चन मल्टीप्लिकेशन का। इसलिए मैंने आपसे कहा था डिवीजन में होगी मल्टीप्लिकेशन दूसरे स्टेप में जाकर। अब तो आपको पता ही है, क्या पता है? न्यूमरेटर की मल्टीप्लाई न्यूमरेटर से, डेनोमिनेटर की मल्टीप्लाई डेनोमिनेटर से। न्यूमरेटर और डेनोमिनेटर में ऐसे नंबर देखिए जिनका कुछ कॉमन फैक्टर हो, तो 4 और 6 या फिर 3 और 6, 3 1 3, 3 2 6। क्या बचा? ये बचा सर 1 into 4, 5 into 2, 4 और 2, ध्यान से देखिए 4 और 2, 4 और 2 दोनों 2 से डिवाइड हो जाएंगे। 2 1 ज़ा 2, 2 2 ज़ा 4, तो ये हो गया भाई 2/5, ये हो गया भाई 2/5। आ रहा है समझ में? हाँ सर समझ में आ रहा है। 2/5 is the answer. Clear है बिल्कुल? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। I hope you understood this very well बच्चों। क्लियर? हाँ सर समझ में आ गया, बहुत बढ़िया भाई। तो डिवीजन हमारा क्लियर हो गया। इसको कर लीजिएगा भाई आप जल्दी से note. All right, note it down quickly. Okay sir, हो गया नोट। चलिए कुछ क्वेश्चंस करते हैं डिवीजन पर। -9/16 divide by 3/-4। -9/16 की डिवाइड 3/-4 से हो रही है। तो स्टेप 1 रेसिप्रोकल, 3/-4 का रेसिप्रोकल -4/3। रेसिप्रोकल आपको बहुत अच्छे से आता है। अब multiply the first rational number by reciprocal. आ रहा है समझ में? हाँ सर। देखिए -9 multiply by -4, numerator की मल्टीप्लाई न्यूमरेटर से अपॉन डेनोमिनेटर की मल्टीप्लाई डेनोमिनेटर से। ध्यान से देखिएगा, 3 1 ज़ा 3, 3 3 ज़ा 9, माइनस एज it is रहेगा, ये माइनस का ध्यान रखना माइंड में। तो -3 into -4 upon 16। All right, 4 1 ज़ा 4, 4 1 ज़ा 4, 4 4 ज़ा 16। अब देखिए -3 इंटू -1, ये वाला माइनस और ये -3 into -1, -3 into -1 upon 4, -3 की मल्टीप्लाई -1 से हुई 3 अपॉन 4। देखिए शॉर्ट में भी हो सकता है, शॉर्ट में कैसे होगा देखिए, 3 3 ज़ा 9, 4 4 ज़ा 16, minus minus plus 3 upon 4 is the answer. Short में भी कर सकते हैं। आ गया समझ, 3 अपॉन 4 आ गया भाई आंसर। नोट कर लीजिएगा जल्दी से। ऑल राइट स्टूडेंट्स, एग्जाम में अगर क्वेश्चन आएगा डिवाइड करने के लिए तो आप ऐसे नहीं करेंगे स्टेप 1 ये स्टेप 2 ये, नहीं ऐसा नहीं करेंगे। कैसे करेंगे सर? ऐसे करेंगे। ये तो आपको समझाने के लिए था, वरना बहुत ज़्यादा टाइम आपका वेस्ट हो जाएगा। -9 अपॉन 16 डिवाइड बाय 3 अपॉन -4 कैसे करेंगे? -9 अपॉन 16 डिवाइड की जगह पर मल्टीप्लाई, जो अगला वाला रेशनल नंबर है उसका रेसिप्रोकल डायरेक्ट। ऑल राइट, फिर बस जो मैंने अभी कट किया था वैसे ही 3 3 ज़ा 3 3 ज़ा 9, तो ये हो गया -3 और 4 4 ज़ा 16, करेक्ट, ये हो गया -1 अपॉन 4, आंसर आया भाई 3 अपॉन 4। ऑल राइट स्टूडेंट्स, समझ में आ गया? हाँ सर समझ में आ गया। नोट कर लीजिएगा इसको जल्दी से प्यारे बच्चों। ऑल राइट स्टूडेंट्स, हो गया? हाँ जी सर हो गया, बहुत बढ़िया भाई। क्वेश्चन करते हैं सॉल्व और डिवाइड पर बनाते हैं अपनी कमांड। तो देखिए भाई, -4 divide by 2 upon 3, -4 divide by 2 upon 3, -4 divide by 2 upon 3, divide की जगह पर मल्टीप्लाई 2 अपॉन 3 का रेसिप्रोकल। हो गया ना आसान? हाँ सर, 2 1 ज़ा 2, 2 2 ज़ा 4, माइनस का ध्यान रखना, -2 into 3 -6, clear? -6 आ गया समझ में? हाँ सर समझ में आ गया। ऑल राइट, देख लीजिएगा, -4 एज it is, 2/3 डिवाइड में था, 2/3 का रेसिप्रोकल 3/2, तो 2 2 ज़ा 4, 3 2 ज़ा 6। ऑल राइट, आसान है? हाँ सर, बहुत ज़्यादा आसान है। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट पार्ट। -2/13, -2/13 divide by 1/7, -2/13 divide by 1/7। पहला rational number as it is, divide की जगह पर मल्टीप्लाई, डिवाइड की जगह पर मल्टीप्लाई, 1/7 का रेसिप्रोकल 7/1, तो -2 into 7, 13 into 1, -14/13, ये आपका आंसर। आप इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में भी लिख सकते हो। 13 1 13 और 1 14, -1 1/13 is our answer. आ गया समझ में? हाँ सर समझ में आ गया, बहुत बढ़िया भाई। तो बेटा हमने क्या किया, हमने सारे क्वेश्चंस कर लिए अच्छे अच्छे, मतलब सारे कॉन्सेप्ट्स पर हमने अच्छे अच्छे क्वेश्चन किए और बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स मैंने आपको इस वीडियो में कराए। ऑल राइट, एक बार मैं आपको समराइज करा देता हूँ हमने इसमें क्या क्या पढ़ा भाई, एक बार जल्दी से देख लीजिएगा हमने इसमें क्या क्या पढ़ लिया भाई। बहुत सारे हमने कॉन्सेप्ट पढ़े। हमने स्टार्ट किया था यहाँ से बॉस, कहाँ से? रेशनल नंबर से। हमने पढ़ा रेशनल नंबर, हमने पढ़ा रेशनल नंबर क्या होता है, आपको डेफिनेशन वहां पर दी गई, आपको इसके बारे में और अच्छी अच्छी बातें बताई गई। रिप्रेजेंट क्यू से होता है, इनफाइनाइट होते हैं, पॉजिटिव होते हैं, नेगेटिव होते हैं, और बाकी सबको हम कैसे एज्यूम कर सकते हैं, कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं एज्यूम करके वन उनके डिनोमिनेटर में, नेचुरल नंबर को, इंटीजर को, होल नंबर को। आपको लोएस्ट फॉर्म बताई गई क्या होती है लोएस्ट फॉर्म के बाकी नेम क्या क्या है, कैसे लोएस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, दोनों मेथड्स आपको सिखाए गए, HCF वाला भी और नॉर्मल वाला भी। इक्विवेलेंट रेशनल नंबर क्या होता है, कैसे फाइंड करते हैं, कितने फाइंड कर सकते हैं, ये आपको बताया गया। रेशनल नंबर को नंबर लाइन पर कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे वो नेगेटिव हो, चाहे वो प्रॉपर फ्रैक्शन की फॉर्म में हो चाहे वो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन की फॉर्म में हो। आपको बताया गया दो रेशनल नंबर के बीच में रेशनल नंबर कैसे फाइंड किया जाता है, 1 या 10 या 100 कैसे फाइंड करते हैं, दो मेथड से। इक्विवेलेंट रेशनल नंबर मेथड आपको सिखाया गया और मीन आपको सिखाया गया, मीन मेथड। आपको कंपेयर करना सिखाया गया, दो रेशनल नंबर को कैसे कंपेयर करते हैं, कैसे पता करते हैं कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है, कैसे उनको असेंडिंग ऑर्डर में कैसे उनको डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज किया जाता है। ऑल राइट, उसके बाद आइडेंटिटीज आपको पढ़ाई गई, additive identity, multiplicative identity, inverse आपको पढ़ाया गया, additive inverse, multiplicative inverse, and then सबसे एंड में आपको पढ़ाया गया ऑपरेशंस ऑन रेशनल नंबर। दो रेशनल नंबर को ऐड कैसे करते हैं, दो रेशनल नंबर को सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं, चाहे वो रेशनल नंबर का डेनोमिनेटर सेम हो चाहे रेशनल नंबर का डेनोमिनेटर डिफरेंट हो। सिमिलरली आपको मल्टीप्लिकेशन ऑफ रेशनल नंबर सिखाया गया एंड इन the end आपको सिखाया गया डिवीजन ऑफ रेशनल नंबर। इसी के साथ हमारा कंप्लीट चैप्टर का हो गया रिवीजन एक शॉट में। I know that videos lengthy, लेकिन वीडियो में सब कुछ कवर है, सारे कॉन्सेप्ट्स कवर किए गए। All right students, thank you so much for watching me and watching Magnet Brains. But जाना कहीं नहीं है क्योंकि मेरे पास है आपके लिए important information regarding Magnet Brains. Magnet Brains provide करा रहा है हाई क्वालिटी एजुकेशन। यहाँ पर आपको केजी किंडरगार्टन से लेकर 12th तक सारी क्लासेस के सारे सब्जेक्ट कोर्सेज सेट मिल जाते हैं बिल्कुल फ्री। सब कुछ मिलता है, सब कुछ क्या सर, हर क्लास का हर सब्जेक्ट का conceptual videos, in text question, NCERT question, NCERT solution, MIQs, most important question जिसमें ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सभी तरह के questions, MCQs, multiple choice question, series पूरी आपको मिल जाती है। one shot revision जैसे कि ये था, और revision videos, top 20 question, top 30 question, top 50 question, और आपको मिल जाते हैं डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स भी। स्टूडेंट्स हर चीज़ मिलेगी क्योंकि यहाँ पर सब कुछ अवेलेबल है। हिंदी मीडियम के लिए भी CBSE Hindi board, CBSE English board, मतलब CBSE board Hindi medium, CBSE board English medium, UP board, Bihar board, MP board. All right, आप देख सकते हैं। यस, ये तो मैंने आपको बताया। <coughs> ये सब चीज़ें स्टूडेंट्स कहाँ मिलेगी? हमारी वेबसाइट पर www.magnetbrains.com, हमारी ऐप पर, सेम नेम से ऐप है प्ले स्टोर पर, और यूट्यूब पर तो है ही है। आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दो बच्चों, कर दिया ना, बहुत बढ़िया। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर भी करिए अपने दोस्तों में और रिलेटिव्स में। स्टूडेंट्स इतना ही नहीं, इंग्लिश स्पोकिंग कोर्स आपको मिल जाता है, इंग्लिश स्पोकन कोर्स आपको मिल जाता है बॉस, CUET, NTSE, olympiad जैसे एग्जाम्स की प्रिपरेशन कोर्सेज आपको मिल जाते हैं। ऑल राइट बच्चों, आ गया समझ? हाँ सर समझ में आ गया। ये सब कुछ अवेलेबल है हमारे तीनों प्लेटफॉर्म पर। विजिट नहीं की वेबसाइट तो कर लीजिएगा, ऐप डाउनलोड नहीं की प्ले स्टोर से तो कर लीजिएगा। ये देख लीजिएगा आप, ये है आपका ऐप का interface. All right, same name से आपको मिल जाएगी ऐप। बच्चों हिंदी मीडियम का एक अपना अलग चैनल है। जब आप मेन चैनल पर जाएंगे, यहाँ पर आपको चैनल लिखा हुआ दिखेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको मिल जाएगा Hindi medium, Magnet Brains Hindi medium के नाम से। आपके जो भी रिश्तेदार, जो भी जान पहचान वाले हिंदी मीडियम में पढ़ते हैं, उनको रेफर करो, उनसे बोलो चलो भाई आप वहाँ जाइए, हम यहाँ पढ़ते हैं, आप वहाँ पढ़िए। पढ़ना सबको मैग्नेट ब्रेन से ही है। बेटा यूट्यूब पे हम छाए हुए हैं, आप देख सकते हैं, आप देख लो सब्सक्राइबर, आपका प्यार डे बाय डे मिल रहा है। ऐसे ही हम बाकी सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर छाए हुए हैं, जैसे कि टेलीग्राम, ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक। आप सब लोग ये सब यूज़ करते हैं, मुझे पता है, तो आप हमें फॉलो करिएगा और बन जाइए मैग्नेट ब्रेन फैमिली का हिस्सा। बेटा अभी एक बात और रह गई है, क्या सर? नोट्स। सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपको नोट्स मिल जाते हैं भाई, 6 से लेकर 12 तक सारे सब्जेक्ट के नोट्स भी अवेलेबल हैं। कहाँ पर? वेबसाइट पर। कौन सी वेबसाइट? www.magnetbrains.com। Link है भैया डिस्क्रिप्शन में, क्लिक करिए, पहुंच जाइए वेबसाइट पर और ग्रैब कर लीजिएगा notes. Thank you so much students, it's time to say good bye, let's wind up the class. Thank you so much for watching me and Magnet Brains as well with your happy and smiling faces. I am Salik, your maths educator. I will meet you soon in the next class. Till that, bye-bye, be happy, keep learning, keep growing, keep exploring. Bye-bye students.